Sociological thinker Emile Durkheim शुरू करने जा रहा हूं कि अभी तक हम लोगों ने कार्ल मार्क्स को पढ़ा। कार्ल मार्क्स, एमिल दुर्खीम और मैक्स वेबर एक क्लासिकल थिंकर माने जाते हैं। अठारह सौ अड़तीस उनचालीस में सोशियोलॉजी सब विषय की नींव रखी थी अगस्त कॉम्टे ने, उनको फादर ऑफ सोशियोलॉजी कहा जाता है। और अठारह सौ अड़तीस उनचालीस चालीस से कार्ल मार्क्स ने लिखना शुरू कर दिया था। तो जब कार्ल मार्क्स ने लिखना शुरू कर दिया था तो सोशियोलॉजी एज ए सब्जेक्ट नहीं आया था। तो आप कहोगे कि फिर हम मार्क्स को क्यों पढ़ते हैं? तो मार्क्स को इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि मार्क्स ने भी सोसाइटी के बारे में लिखा है। वो चाहे उस समय सोशियोलॉजी आया हो या नहीं आया हो, मार्क्स ने भी सोसाइटी के बारे में लिखा है, इसलिए हम उसको पढ़ते हैं। इसलिए मार्क्स का विचार हम केवल और केवल सोसाइटी के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन इनमें से कुछ जो है वो सोशियोलॉजिस्ट है। एमिल दुर्खीम, अगस्त कॉम्टे तो है ही, सिलेबस में अगस्त कॉम्टे नहीं है, कुछ स्टेट पीसीएस के सिलेबस में है। अगस्त कॉम्टे शुद्ध समाजशास्त्री हैं, एमिल दुर्खीम समाजशास्त्री हैं, मैक्स वेबर समाजशास्त्री हैं, टॉलकट पार्सन्स समाजशास्त्री हैं, रॉबर्ट के मर्टन समाजशास्त्री हैं। अब पूछोगे मीड क्या है, तो ये हम इनको समाजशास्त्री की श्रेणी में ना रख करके इनको हम सोशल साइकोलॉजिस्ट की श्रेणी में रख सकते हैं, सामाजिक मनोवैज्ञानिक की श्रेणी में रख सकते हैं। इन्होंने जो सिद्धांत दिया है वो सोशल साइकोलॉजी में भी पढ़ाया जाता है, जहां सोशल साइकोलॉजी में आप एटीट्यूड पढ़ते हो। सोशियोलॉजी का एक ब्रांच कह सकते हो, साइकोलॉजी का एक ब्रांच कह सकते हो, एक वो ब्रांच या वो शाखा जो सोशियोलॉजी और साइकोलॉजी को जोड़ती है, इसको सोशल साइकोलॉजी। मीड जो है वो तो बाकी आपके दुर्खीम, कॉम्ट तो है ही, Durkheim, Max Weber, Parsons, Merton, चारों। अगस्त कॉम्टे जोड़ लोगे तो पांचों। अब इसमें से दुर्खीम और अगस्त कॉम्टे और मैक्स वेबर को हम क्लासिकल कहेंगे और पार्सन्स और मर्टन को हम आधुनिक कहेंगे। समाजशास्त्र का उद्भव यूरोप में हुआ, ठीक है, लेकिन इसका विकास अमेरिका में हुआ। तो निश्चित रूप से जो आधुनिक समाजशास्त्री होंगे वो कहां से होंगे, तो बस आप कह सकते हो कि अमेरिका से होंगे। तो आपके पार्सन्स और मर्टन अमेरिका से हैं, अमेरिकन समाजशास्त्री हैं।
और अगस्त कॉम्टे फ्रांस से, Emile Durkheim फ्रांस से और मैक्स वेबर जर्मनी से। जो समाजशास्त्री हैं बच्चा, और वो भी शुरुआत वाले, इनका विचार दोनों संदर्भों में हम देखेंगे। इन्होंने समाज के बारे में भी अपने विचार दिए हैं, समाज क्या है, डैश डैश डैश। और दूसरा, इन्होंने समाजशास्त्र के बारे में भी अपने विचार दिए हैं। तो इनको पढ़ते समय हम इनके विचारों को दो भागों में बांटकर पढ़ेंगे। सोशियोलॉजी के बारे में इनका क्या कहना है और सोसाइटी के बारे में इनका क्या कहना है। ठीक है, सोसाइटी के बारे में जैसे सभी बोल रहे हैं वैसे बोलेंगे। सोसाइटी को देखने का इनका नजरिया अलग-अलग हो सकता है, समाज के विश्लेषण का नजरिया, चश्मा, पर्सपेक्टिव अलग-अलग हो सकता है। Durkheim का अलग हो सकता है, मैक्स वेबर का अलग हो सकता है। बट समाज के बारे में इन्होंने क्या कहा, समाज के किसी अंग के बारे में इन्होंने क्या कहा। जैसे मार्क्स ने ओवरऑल समाज के बारे में भी कहा और समाज के एक प्रमुख अंग इकोनॉमी के बारे में कहा। उन्होंने समाज के सभी अंगों में से इकोनॉमी को सबसे प्रमुखता दी। कहा कि समाज के सारे अंगों को इकोनॉमी ही निर्धारित करती है और जब इकोनॉमी में बदलाव आता है तो समाज के बाकी अंगों में भी बदलाव आ जाता है, समाज में भी बदलाव आ जाता है। इन्होंने किसी भी समाज के इकोनॉमिक सिस्टम पर फोकस्ड अपना अध्ययन किया और इकोनॉमिक सिस्टम का क्रिटिकल एनालिसिस किया। इकोनॉमिक सिस्टम में क्या-क्या खामियां है इसको दिखाने का प्रयास किया और इसी को दिखाते दिखाते ये मुख्य रूप से अपने समय के पूंजीवादी कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम में क्या कमियां है, क्या गड़बड़ियां है, उसका क्रिटिकल एनालिसिस प्रस्तुत किया। और जब कोई विचारक किसी भी घटना का क्रिटिकल एनालिसिस करता है, जब आप किसी की शिकायत करते हो, जब आप कहते हो आपकी आंखें ठीक नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप एक आदर्श आंख को सामने रख करके आप कहते हो कि भाई आंखें ठीक नहीं है, बेहतर आंख ऐसा होना चाहिए, आपका चेहरा ठीक नहीं है, बेहतर चेहरा ऐसा होना चाहिए। तो जितने भी परिवर्तनवादी सिद्धांतकार हैं, जिन्होंने भी या जितने भी कहो तो क्रिटिकल एनालिसिस करने वाले विचारक हैं, वो कहीं ना कहीं एक आदर्श समाज की रूपरेखा प्रस्तुत करते हैं। चाहे वो गांधी का राम राज्य हो, चाहे वो हीगल का Germany as a nation state हो, या मार्क्स का साम्यवाद हो, जो भी समाज या समाज के किसी अंग को क्रिटिसाइज करता है वो एक आदर्श समाज या आदर्श अंग की रूपरेखा प्रस्तुत करता है। तो मार्क्स ने भी साम्यवादी उत्पादन प्रणाली और साम्यवाद को एक आदर्श समाज के रूप में प्रस्तुत किया। तो मार्क्स का ओवरऑल विचार समाज के बारे में था। लेकिन जब इन विद्वानों के विचारों को हम देखेंगे तो समाज के बारे में भी इन्होंने यही कुछ कहा, ओवरऑल समाज के बारे में भी कुछ कहा। किसी ने पूरे समाज के मैकेनिज्म को समझाने का प्रयास किया। टॉलकट पार्सन्स को पढ़ेंगे तो पार्सन्स ने सोसाइटी के मैकेनिज्म को समझाने का प्रयास किया। सोसाइटी के कौन-कौन से अंग हैं, ये सारे अंग कैसे मिले हैं और ये सारे अंग मिलकर के कैसे समाज को बनाते हैं, उनका पूरा का पूरा फोकस ओवरऑल सोसाइटी था, society as a system. Emile Durkheim ने, मैक्स वेबर ने भी सोसाइटी के बारे में लिखा, लेकिन सोसाइटी के बारे में बहुत ज्यादा ना लिख करके सोसाइटी के पार्टिकुलर किसी अंग पर फोकस्ड अध्ययन किया। एमिल दुर्खीम ने श्रम विभाजन की घटना पर अध्ययन किया, उसके बारे में लिखा। एमिल दुर्खीम ने धर्म की घटना का अध्ययन किया, उसके बारे में लिखा। एमिल दुर्खीम ने सुसाइड पर अध्ययन किया, छब्बीस हजार आत्महत्याओं के केस का अध्ययन किया और उस आत्महत्या पर एक सिद्धांत प्रस्तुत किया। मैक्स वेबर ने भी इकोनॉमी, खास करके पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली का अध्ययन किया, उसके बारे में लिखा। मैक्स वेबर ने धर्म का अध्ययन किया, धर्म के बारे में लिखा। मैक्स वेबर ने समाज के एक अंग पावर एंड अथॉरिटी, शक्ति और सत्ता पर फोकस्ड अध्ययन किया, उसके बारे में लिखा। मैक्स वेबर ने नौकरशाही पर अध्ययन किया, उसके बारे में लिखा। तो इस तरह से बहुत सारे समाजशास्त्री ओवरऑल समाज पर फोकस्ड अध्ययन करके विस्तृत रूप से समाज की रूपरेखा प्रस्तुत करते हैं। तो इनमें से कुछ लोग हैं जो समाज पर पूरा समाज के बारे में कम लिख करके समाज के किसी अंग पर फोकस करके अध्ययन करते हैं। दुर्खीम की किताब का नाम ही है सुसाइड, तो द सुसाइड में सुसाइड पे फोकस्ड होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उनके विचारों में ओवरऑल समाज के बारे में एक अप्रोच जरूर होगा, एक विचार जरूर होगा। हम उस विचार को पहचानने का प्रयास करेंगे, देखने का प्रयास करेंगे। फिर इन विचारकों ने, एमिल दुर्खीम, मैक्स वेबर आदि ने, और खास करके इन दोनों ने समाजशास्त्र के बारे में भी लिखा। समाजशास्त्र क्या है, और जब हम समाजशास्त्र के बारे में बात करते हैं, सोशियोलॉजी के बारे में बात करते हैं, तो सोशियोलॉजी के बारे में हम दो तीन चीजों के बारे में ही बात कर सकते हैं। सोशियोलॉजी क्या है, उद्भव और विकास पर बोलने की जरूरत नहीं है। कोई थिंकर उद्भव और विकास पर क्या बोलेगा, वो तो हिस्टोरिकल फिनोमेना है। सोशियोलॉजी क्या है, अलग अलग विचारकों के विचार इस पर हो सकते हैं। सोशियोलॉजी की विषय वस्तु क्या है, अलग अलग विचारकों के विचार हो सकते हैं। हम लोगों ने सोशियोलॉजी की परिभाषा देखी थी, याद होगा आपको, तो अलग अलग लोगों ने अलग अलग रूप में इसको परिभाषित किया था। निश्चित रूप से इन सभी परिभाषाओं में कुछ चीजें कॉमन थी और उसी कॉमन के आधार पर एक हम लोगों ने जनरल डिफिनीशन सोशियोलॉजी का लिखा था, लेकिन सभी लोगों ने अलग अलग चश्मे से सोशियोलॉजी को डिफाइन किया था। सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट मैटर क्या है, सोशियोलॉजी की विषय वस्तु क्या है, सोशियोलॉजी किन किन चीजों का अध्ययन करता है, इस पर भी इन विद्वानों के विचार अलग अलग है, बट सब में कुछ चीजें कॉमन है। सोशियोलॉजी का विषय क्षेत्र क्या है, इस पर भी इन विद्वानों के विचारों में भिन्नता है, बट कुछ चीजें कॉमन है। सोशियोलॉजी की प्रकृति क्या है, विज्ञान है, विज्ञान है तो कैसा विज्ञान है, प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान है या व्याख्यात्मक विज्ञान है। तो नेचर ऑफ सोशियोलॉजी के बारे में भी अलग अलग विद्वानों के विचार अलग अलग हैं। Emile Durkheim इसको प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान मानते हैं, जबकि मैक्स वेबर इसको व्याख्यात्मक विज्ञान की कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं। वो कहते हैं नेचुरल साइंस की तरह साइंस नहीं है। उसी तरह समाजशास्त्र की अध्ययन की पद्धति क्या होगी, इस पर भी इन विद्वानों के विचारों में मतभेद है। Durkheim के अनुसार अध्ययन की पद्धति कुछ और है, मैक्स वेबर के अनुसार अध्ययन की पद्धति कुछ और होनी चाहिए। तो जो आपके सोशियोलॉजी का यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री है, वो समाजशास्त्र के बारे में है। समाजशास्त्र क्या है, उसकी विषय वस्तु क्या है। दूसरा है समाजशास्त्र की प्रकृति क्या है। तीसरा है समाजशास्त्र के अध्ययन की पद्धति क्या है। इन्हीं तीनों के संदर्भ में इन विद्वानों ने भी अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। तो हम जब इनको पढ़ेंगे तो इनके विचारों को दो कैटेगरी में कैटेगराइज करके पढ़ेंगे, समाजशास्त्र के बारे में इनके विचार और समाज के बारे में इनके विचार। थोड़ी बहुत बातें आपको मैं यहीं पर बता दूं। आपके सामने स्क्रीन पर Durkheim साहब की तस्वीर है। ये एक फ्रांसीसी समाजशास्त्री हैं, ये फ्रांस के रहने वाले थे। अठारह सौ अंठावन में इनका जन्म हुआ था। इनके जन्म के ठीक एक साल पहले अगस्त कॉम्टे अठारह सौ सत्तावन में उनकी मृत्यु हुई थी और अगस्त कॉम्टे की मृत्यु के बाद Durkheim का उसी फ्रांस में जन्म हुआ। कहा जाता है कि अगस्त कॉम्टे के ही विचारों को इन्होंने आगे बढ़ाया। अगस्त कॉम्टे अठारह सौ अड़तीस उनचालीस में समाज के विज्ञान के रूप में सोशियोलॉजी की नींव रख करके मर गए, लेकिन किसी भी यूनिवर्सिटी के लेवल पर सोशियोलॉजी एज ए सब्जेक्ट रिकॉग्निशन नहीं मिल पाया। ये अधूरे काम को Emile Durkheim ने पूरा किया। तो अठारह सौ अंठावन में ये पैदा हुए, 1917 में ये मर गए। अपने मृत्यु के कुछ दिन पहले तक इनकी मानसिक स्थिति भी थोड़ी सी खराब रही। इन्होंने एथिक्स पर भी लिखा है, ध्यान रहे, एथिक्स पर भी लिखा है। और फोर्थ पेपर में भी मैक्स वेबर के एथिक्स पर सवाल पूछा जा चुका है। हालांकि हमारे इस थिंकर में कहीं से भी एथिक्स इनका नहीं पढ़ना है, लेकिन हम लोगों को एक समझ विकसित करनी होगी। अगर आप फोर्थ पेपर का 2013 के बाद प्रश्न पेपर उठाओगे, मेरे ख्याल से 16, 17, 18 में, तो मैक्स वेबर का भी एथिक्स पर सवाल फोर्थ पेपर में पूछा गया है। Emile Durkheim साहब ने भी नैतिकता पर काफी लिखा है। इनको नैतिक अधिकारी के रूप में भी नियुक्त किया गया था। युद्ध में इनकी, इनके पुत्र की मृत्यु हो गई थी, शहीद हो गए थे इनके पुत्र, तो काफी दुखी रहे। लेकिन मुख्य रचनाएं जो थी इनकी वो 1912-13 तक इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। 1912 में इन्होंने धर्म पर लिखा, धर्म का समाजशास्त्रीय विश्लेषण प्रस्तुत किया। और उन्नीस सौ, अठारह सौ नवासी से इन्होंने लिखना शुरू किया, 1889, ठीक है। इन्होंने सबसे पहले श्रम विभाजन पर, समाज में श्रम का विभाजन, division of labour in society पर अपनी पहली पुस्तक लिखी। इस पर इनकी पीएचडी भी थी। और फिर आगे इन्होंने बाकी सोशल फैक्ट पर, सोशियोलॉजिकल मिथोलॉजी पर किताब लिखी, आत्महत्या पर किताब लिखी, धर्म पर किताब लिखी 1912 में। तो ये थे Durkheim साहब, जिनको हम लोग पढ़ेंगे, Emile Durkheim. इन्होंने समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्थापित करने में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है। मैंने अभी अभी कहा कि इन्होंने अगस्त कॉम्टे के अधूरे काम को पूरा किया है। अगस्त कॉम्टे सोशियोलॉजी क्या है, इसकी विषय वस्तु क्या है, इसकी प्रकृति क्या है, इसकी अध्ययन पद्धति क्या है, पर सामान्य चर्चा करके मर गए थे। Emile Durkheim ने उसको और स्पष्ट किया। Emile Durkheim ने समाजशास्त्र को अन्य विज्ञानों से पृथक एक स्वतंत्र विषय के रूप में, एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में स्थापित करने में अहम भूमिका निभाई। तो समाजशास्त्र में Emile Durkheim का विचार भी हम लोगों के लिए महत्वपूर्ण है और समाज के बारे में भी Emile Durkheim का विचार हम लोगों को पढ़ना ही है। ये है Durkheim, Emile Durkheim हमारे दिमाग में बिल्कुल क्लियर है। हाँ, अठारह सौ अड़तीस उनचालीस में सोशियोलॉजी की स्थापना होती है। हमारे दिए हुए थिंकर में से एक थिंकर आपके कार्ल मार्क्स 1818 में पैदा लेते हैं, अठारह सौ उनचालीस चालीस अड़तीस उनचालीस चालीस में लिखना शुरू करते हैं, अठारह सौ तिरासी में मर जाते हैं। दूसरा थिंकर अठारह सौ अंठावन में Emile Durkheim पैदा लेते हैं, अगस्त कॉम्टे के मृत्यु के एक साल बाद।
और 1917 में मर जाते हैं। तीसरा थिंकर आपके मैक्स वेबर हैं, जो 1864 में पैदा लेते हैं। 1864 यानी Durkheim के पैदा लेने के 6 साल बाद, और वो 1920 में मरते हैं, Durkheim की मृत्यु के 3 साल बाद। तो इनका जो पीरियड है यूरोप का, वही वाला समाज का पीरियड है। इसके बाद आपके मर्टन और पार्सन्स, ये 1940, 45, 50, 60 के लेखक हैं। इन्होंने 1950-60 में लिखना शुरू किया। 1940 में, 39 में भी पार्सन्स ने लिखा। तो मतलब 1939-40 तो समझ सकते हो कि ये मार्क्स से 100 साल बाद के हैं, Durkheim वगैरह से भी लगभग 60-70 साल बाद के हैं, इसलिए इनको आधुनिक समाजशास्त्रीय चिंतक कहा जाता है। तो ध्यान रहे, पार्सन्स, मर्टन, मीड, इनको बाहर करो बाद के लिए, और पहले वालों में आपके दिमाग में क्लियर है कार्ल मार्क्स, या पीछे चलो तो Auguste Comte, Karl Marx, Emile Durkheim, Max Weber, ये चार थिंकर को हम लोगों को दिमाग में रखना है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। सिलेबस हम लोग पहले देखते हैं बच्चा। हम लोगों को सिलेबस में Émile Durkheim का चार टॉपिक यूपीएससी के सिलेबस में भी दिया हुआ है और यूपीएस, यूपीपीसीएस के सिलेबस में भी दिया हुआ है। डिवीजन ऑफ लेबर, इसको आप कह सकते हो division of labour in society, समाज में श्रम का विभाजन भी मानव समाज का एक प्रमुख अंग है, मानव समाज की एक प्रमुख घटना है। तो ये तीन समाज के अंग या सामाजिक घटनाओं का इन्होंने विस्तृत विश्लेषण प्रस्तुत किया है। और सोशल फैक्ट का जो टॉपिक है ये सोशियोलॉजी के बारे में है। तो सोशियोलॉजी के बारे में एक टॉपिक सोशल फैक्ट और समाज के बारे में तीन टॉपिक सिलेबस में है, division of labour in society, suicide और रिलीजन। Émile Durkheim ने जब इन सामाजिक घटनाओं के बारे में लिखा होगा तो उनका परिप्रेक्ष्य क्या होगा, पर्सपेक्टिव क्या होगा, सोशियोलॉजिकल। हमेशा ध्यान रखो, समाजशास्त्र एक विषय है जिसकी विषय वस्तु समाज है। समाजशास्त्र समाज का अध्ययन करने वाला विषय है। इसकी प्रकृति वैज्ञानिक है। तो हमारा अगला लाइन बनेगा, समाजशास्त्र समाज का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान है।
विज्ञान है तो इसकी पद्धति क्या होगी? वैज्ञानिक पद्धति होगी। और इसका परिप्रेक्ष्य क्या होगा? समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य होगा, सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव, समाजशास्त्रीय नजरिया, समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण। तो हम कह सकते हैं समाजशास्त्र समाज का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान है जो वैज्ञानिक पद्धति से और समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से समाज और सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करता है। ये कंप्लीट डिफिनीशन है। हर वर्ड डिफिनीशन का अपने आप में एक टॉपिक है। समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करने वाला या समाजशास्त्र समाज का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान है जो वैज्ञानिक पद्धति से और समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से समाज का और सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करता है। वैज्ञानिक पद्धति क्लियर हो चुका है। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य भी मैं बता चुका हूं। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य का मतलब होता है किसी घटना के सामाजिक आयामों का विश्लेषण करना, किसी घटना के सोशल डायमेंशन को समझाने का प्रयास करना। ये सोशियोलॉजी की विशेषता है, यही सोशियोलॉजी का अप्रोच है। और सोशल डायमेंशन मतलब सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव मतलब घटना का समाज पर क्या प्रभाव है, समाज का घटना पर क्या प्रभाव है। सोशियोलॉजी यही देखता है। क्यों देखता है? तो सोशियोलॉजी की विषय वस्तु समग्र समाज है। सोशियोलॉजी एक सामान्य विज्ञान है, मैं बता चुका हूं। राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र एक विशिष्ट विज्ञान है। आर्थिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था, विवाह व्यवस्था, परिवार व्यवस्था, शिक्षा व्यवस्था, ये सब मानव समाज के अंग हैं। हम इसी समाज में पैदा लेते हैं। इन अलग-अलग अंगों से जुड़कर हम अपनी अलग-अलग आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। आर्थिक व्यवस्था से जुड़कर हम अपनी भौतिक आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। विवाह परिवार व्यवस्था से जुड़कर हम यौन तुष्टि, प्रजनन, बच्चों का पालन पोषण जैसी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। हम शिक्षा व्यवस्था से जुड़कर ज्ञान प्राप्ति की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, ज्ञान अर्जन की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। हम राजनीतिक व्यवस्था से जुड़कर लॉ एंड ऑर्डर से संबंधित आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। हम मानव समाज में पैदा लेते हैं, इन सभी अंगों के से जुड़कर अपनी अलग-अलग जरूरतों को पूरा करते हैं और इसी में मर जाते हैं। इसी समग्र को हम समाज कहते हैं।
और बाकी जितने भी विषय थे हमने पहले पढ़ा है, ये सब विशिष्ट विज्ञान है, विशिष्ट विषय है। राजनीति शास्त्र समाज के एक अंग पॉलिटिकल सिस्टम पर फोकस्ड वैज्ञानिक अध्ययन करता है, पॉलिटिकल सिस्टम के मैकेनिज्म को समझने का प्रयास करता है। अर्थशास्त्र समाज के एक अंग इकोनॉमिक सिस्टम पर फोकस्ड अध्ययन करता है और इकोनॉमिक सिस्टम के मैकेनिज्म को समझने का प्रयास करता है। समाजशास्त्र समग्र समाज पर फोकस्ड अध्ययन करता है। ध्यान से सुनो, समाजशास्त्र समाज को एक इंटीग्रेटेड होल मानता है। अगेन आई रिपीट, समाजशास्त्र समाज को एक इंटीग्रेटेड होल मानता है, एक एकीकृत समग्र मानता है, एक ऐसा समग्र जो कई अंगों से मिलकर बना है, एक ऐसा समग्र जिसके सारे अंग प्रॉपरली एक दूसरे से जुड़े होते, एक ऐसा समग्र जो कई अंगों से मिलकर मशीन की तरह तैयार है। इस मशीन को हम समाज कहते हैं। और समाजशास्त्र इसी मशीन रूपी समाज पर केंद्रित अध्ययन करता है और समाज के मैकेनिज्म को समझने का प्रयास करता है। इसलिए जब समाजशास्त्र समाज के इन अंगों का अध्ययन करता है, समाजशास्त्र भी पॉलिटिकल सिस्टम का अध्ययन करता है, समाजशास्त्र भी इकोनॉमिक सिस्टम का अध्ययन करता है, समाजशास्त्र भी एजुकेशन सिस्टम का, फैमिली सिस्टम का, मैरिज सिस्टम का, रिलीजन सिस्टम का अध्ययन करता है और राजनीति विज्ञान भी करता है, अर्थशास्त्र भी करता है। बट दोनों के चश्मे में अंतर है, दोनों के पर्सपेक्टिव में अंतर है, नजरिए में अंतर है। जब समाजशास्त्र इकोनॉमिक सिस्टम का अध्ययन करता है तो वह इकोनॉमिक सिस्टम को as a part of society देखता है, समाज के अंग के रूप में। जब समाजशास्त्र पॉलिटिकल सिस्टम का अध्ययन करता है तो वह पॉलिटिकल सिस्टम को समाज के एक अंग के रूप में देखता है, एजुकेशन सिस्टम को समाज के अंग के रूप में देखता है, religion system, family system, marriage system को समाज के एक अंग के रूप में देखता है। जबकि पॉलिटिकल साइंस पॉलिटिकल सिस्टम पर फोकस्ड अध्ययन करता है, वो पॉलिटिकल सिस्टम के विभिन्न अंग और उनके मध्य के संबंधों और उसके मैकेनिज्म को समझने का प्रयास करता है। समाज के family system, marriage system, religion system से उसका कोई लेना देना नहीं है। जबकि समाजशास्त्र तो समाज की मशीन को समझने का प्रयास करेगा, इसलिए उसका तो लेना देना economic system, political system, family system, education system सबसे है। वो सबको as a part of society देखता है और ये देखने का प्रयास करता है कि समाज के अंग के रूप में ये सभी political system, economic system, family system, marriage system, religion system, value system कैसे एक दूसरे से जुड़े, कैसे एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, इकोनॉमिक सिस्टम का फैमिली सिस्टम पर क्या प्रभाव है, रिलीजन सिस्टम पर क्या प्रभाव है, एजुकेशन सिस्टम पर क्या प्रभाव है, या रिलीजन सिस्टम का एजुकेशन सिस्टम पर क्या प्रभाव है, फैमिली सिस्टम पर क्या प्रभाव है, इकोनॉमिक सिस्टम पर क्या प्रभाव है, पॉलिटिकल सिस्टम पर क्या प्रभाव है, रहा है। रिलीजन का प्रभाव पॉलिटिकल सिस्टम पर रहा है और राजतंत्र इसी रिलीजन के आधार पर बनी हुई व्यवस्था थी, राज्य के दैवीय अधिकार का सिद्धांत। एक लंबे समय तक पॉलिटिकल सिस्टम का निर्माण इसी धर्म के आधार पर हुआ था। राजा भगवान का प्रतिनिधि है, भगवान ने हमें हमारे ऊपर शासन करने के लिए अपने प्रतिनिधि के रूप में राजा को भेजा है और हमारा धर्म है कि राजा की आज्ञा का पालन करें। एक लंबे समय तक धर्म का प्रभाव पॉलिटिकल सिस्टम पर था। एक लंबे समय तक फैमिली पर प्रभाव धर्म का था, फैमिली सिस्टम पर था। पति परमेश्वर होता है, डैश डैश डैश। एक लंबे समय तक धर्म का इकोनॉमिक सिस्टम पर प्रभाव था। तो धर्म बाकी अंगों को कैसे प्रभावित करता है या बाकी अंग धर्म को कैसे प्रभावित करते हैं, इकोनॉमिक सिस्टम बाकी अंगों को कैसे प्रभावित करता है या बाकी अंग इकोनॉमिक सिस्टम को कैसे प्रभावित करते हैं, पॉलिटिकल सिस्टम बाकी अंगों को कैसे प्रभावित करता है या बाकी अंग पॉलिटिकल सिस्टम को कैसे प्रभावित करते हैं, ये हम देखते हैं, ये सोशियोलॉजी देखता है। यही है सोशियोलॉजी का नजरिया और इसी नजरिए को, इसी दृष्टिकोण को हम सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव कहते हैं, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य कहते हैं। इसलिए सोशियोलॉजी में हमारा विषय वस्तु साइकिल भी है, स्कूटर भी है, कार भी है, दवा भी है, उत्पादन प्रणाली भी है, अल्ट्रासाउंड मशीन भी है। लेकिन हम कार का क्या मैकेनिज्म है, साइकिल का क्या मैकेनिज्म है, या कोई मेडिसिन किन किन रासायनिक तत्वों से मिलकर बनती है, या अल्ट्रासाउंड का क्या मैकेनिज्म है, ये जानने का प्रयास नहीं करते। हम तो ये देखने का प्रयास करते हैं कि साइकिल का या कार का या मेडिसिन का या अल्ट्रासाउंड मशीन का समाज पर क्या प्रभाव है, कैसे अल्ट्रासाउंड मशीन ने लिंग चयन को संभव बनाया, कैसे अल्ट्रासाउंड मशीन के विकास के परिणाम स्वरूप, आविष्कार के परिणाम स्वरूप, प्रचलन के परिणाम स्वरूप कन्या भ्रूण हत्या में वृद्धि हुई और देश का लिंगानुपात गिर गया। यह है अल्ट्रासाउंड मशीन का समाज पर प्रभाव।
समझ में आ रहा? तो हम, हमारे लिए हर समाज में जो भी है वो समाजशास्त्र का विषय वस्तु है, बट नजरिया देखने का हमारा अलग है। हम किसी भी घटना के सामाजिक आयामों को देखेंगे, यही है सोशियोलॉजी। तो बहुत क्लियर है कि डिवीजन ऑफ लेबर एक सामाजिक घटना है, खास करके इकोनॉमिक सिस्टम से जुड़ी घटना है। एडम स्मिथ ने इसको आर्थिक विकास में सहायक बताया था, कार्ल मार्क्स ने भी इस पर लिखा था। याद करो, उन्होंने अलगाव के संदर्भ में जटिल श्रम विभाजन पर कलम चलाई थी। दुर्खीम ने भी इसको अपने अध्ययन का विषय वस्तु बनाया और इस पर लिखा। उसी तरह आत्महत्या उस समय यूरोप में, दुर्खीम कालीन यूरोप में बहुत तेजी से बढ़ी थी, ढेर सारे लोग सुसाइड कर रहे थे। दुर्खीम ने भी आत्महत्या को अपने विषय वस्तु के रूप में लिया और उस पर कलम चलाई, लिखा। धर्म भी उस समय की बहुत महत्वपूर्ण घटना थी। दुर्खीम ने भी धर्म को अपने अध्ययन की विषय वस्तु के रूप में लिया और उस पर लिखा। बट बहुत क्लियर होगा कि दुर्खीम ने डिवीजन ऑफ लेबर या सुसाइड या धर्म के सामाजिक आयामों को देखने का प्रयास किया होगा। दुर्खीम का नजरिया सोशियोलॉजिकल था। इसका समाज पर क्या प्रभाव है या समाज का इस पर क्या प्रभाव है, डिवीजन ऑफ लेबर, सुसाइड या रिलीजन समाज से कैसे जुड़ा हुआ है, ये दुर्खीम ने लिखा होगा। इतना ध्यान में रहे। तो यही हम लोगों को पढ़ना है। दुर्खीम का ये चार टॉपिक है। हम लोग शुरू करते हैं और हम लोग उसी तरह से पढ़ेंगे। सबसे पहले उस समय दुर्खीम कालीन सामाजिक परिदृश्य को देखेंगे, दुर्खीम कालीन बौद्धिक परिदृश्य को देखेंगे, दुर्खीम के अध्ययन का क्या उद्देश्य था अपने पूरे विश्लेषण में हम ये देखेंगे, और फिर इन्हीं के कंटेस्ट में दुर्खीम के जो भी विचार हैं उसका एक आउटलाइन पहले समझेंगे, जैसे हम लोगों ने मार्क्स का समझा था। तो हम लोग शुरू करते हैं बच्चा। सबसे पहले हम आपके सामने है समाजशास्त्रीय चिंतक एमिल दुर्खीम, अठारह सौ अंठावन से 1917, फ्रांस। इसको थोड़ा हम ऊपर उठा देते हैं, ध्यान से रखिएगा। और अब आपको मेरे ख्याल से दिखाई दे रहा होगा। आज का क्लास केवल लेक्चर होता है, डायग्राम आप बना सकते हो। शुरुआत के जो एक दो क्लास होते हैं जिसमें कि हम किसी भी थिंकर के सभी पक्षों को समझते हैं। मैंने पिछले क्लास में भी बताया था कि थिंकर को बेहतर तरीके से अगर समझना है तो हम उस समय के सामाजिक परिदृश्य को देखें, उस समय के बौद्धिक परिदृश्य को देखें, थिंकर के समय क्या चल रहा था, कैसा था। क्योंकि कोई भी विचारक जन्म से कोई विचार लेकर नहीं आता है। सामाजिक परिस्थितियां, बौद्धिक परिस्थितियां ही उसके विचारों को सेप देती है।
उसके विचारों को स्वरूप प्रदान करती है। तो यदि हम सामाजिक परिदृश्य को समझ जाते हैं, बौद्धिक परिदृश्य को समझ जाते हैं, तो उसके विचारों को समझना हमारे लिए और बेहतर हो जाता है। ठीक है, मैंने अभी अभी बताया था कि Durkheim का जो टाइम था यूरोप में, फ्रांस में था अठारह सौ अंठावन और उन्नीस सौ सत्रह, यानी उस समय तक दो तीन घटनाएं यूरोप की महत्वपूर्ण थी। एक तो मार्क्स वाली सामाजिक पृष्ठभूमि थी, उसके और इस एक स्टेप पीछे चले जाओ, अगस्त कॉम्टे वाली सामाजिक पृष्ठभूमि। मतलब यूरोप में जो दो तीन चार महत्वपूर्ण घटनाएं हैं वो आपको पता है। आप प्रबोधन काल और पुनर्जागरण दो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जिसके बारे में आप परिचित हो। यूरोप की जो दो तीन महत्वपूर्ण घटनाएं थी, एक थी वैज्ञानिक क्रांति, दूसरी थी व्यापारिक क्रांति, तीसरी थी औद्योगिक क्रांति। व्यापारिक क्रांति और औद्योगिक क्रांति को हम आर्थिक क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण घटना मानते हैं और वैज्ञानिक क्रांति विज्ञान और तकनीकी विकास के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। उसके पहले का यूरोप का समाज, मध्यकालीन समाज, हम लोग पीछे पड़ चुके हैं। यूरोप के आधुनिक के पहले के समाज की बात करें, अगर हम मध्यकालीन समाज की बात करें, धर्म की प्रधानता थी। उस समय बहुत ज्यादा विज्ञान और तकनीकी का विकास नहीं हुआ था। उस समय लोगों की सोच बहुत ज्यादा तार्किक वैज्ञानिक नहीं हुई थी। उस समय तर्क बुद्धिवाद बहुत प्रबल रूप में विकसित नहीं हुआ था। प्रबल रूप का मतलब होता है कि तर्क तो मनुष्य में जन्म से होता है, यही क्षमता मनुष्य को अन्य जानवरों से अलग करती है। मनुष्य एक विवेकशील प्राणी है। तो विज्ञान का विकास या प्रौद्योगिकी का विकास कोई नई घटना नहीं है। जब से हम आए हैं तब से विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विकास होता रहा है। हमने आग का आविष्कार किया, पहिए का आविष्कार किया, जब हमने नाव को ऐसे करके बनाया होगा, इसको टेक्नोलॉजी।
तो ये बहुत पहले से रहा है, कोई नई चीज नहीं है। इस फेज में क्रांतिकारी बदलाव आया, यानी बहुत ज्यादा तेजी से, इसलिए इसको वैज्ञानिक क्रांति की संज्ञा दी गई। तो उसके पहले के समाज में अगर हम जाते हैं तो धर्म प्रधान समाज था। सामाजिक जीवन के सभी क्षेत्रों में धर्म का प्रभाव प्रबल था। समाज के जो मूल्य थे, मान्यता थे, सामाजिक नियम थे, उसका निर्धारण धर्म करता था। पोप और पादरी करते थे, धर्म ग्रंथों के माध्यम से होता था। राजतंत्र था, राज्य के दैवीय अधिकार का सिद्धांत का प्रचलन था, यानी पॉलिटिकल सिस्टम भी धर्म से प्रभावित था। सरल कृषि अर्थव्यवस्था थी, खेतों पे बड़े-बड़े भूसामंतों का नियंत्रण होता था और कृषि मजदूर उनके खेतों में काम करते थे। धार्मिक शिक्षा व्यवस्था थी, आधुनिक शिक्षा का प्रादुर्भाव नहीं हुआ था। धार्मिक शिक्षा व्यवस्था थी। अगर हम सामाजिक स्तरीकरण व्यवस्था पर नजर डालें उस समय के ऊंच नीच, तो सबसे टॉप पर राजा, पोप और पादरी थे। धर्म के जो हेड थे सबसे टॉप पे थे, धर्म प्रधान समाज, तो बॉस सबसे ज्यादा पोप पादरी। उसके बाद राजा, सामंत और कुलीन वर्ग के लोग थे, और सबसे बॉटम में सामान्य जन थे, कॉमनर्स जिनको हम कहते हैं। तो सबसे टॉप में पोप पादरी, उसके बाद राजा, सामंत, कुलीन और सबसे बॉटम में सामान्य जन, यानी तीन स्तरों में बटा हुआ था उस समय का यूरोप का समाज। और सबसे बॉटम वाला जो सामान्य जन था, इसमें दो लेयर था, एक खेती करने वाला कृषि मजदूर और दूसरा उससे थोड़ा ऊपर छोटे-छोटे दुकानदार और व्यापारी वर्ग। यही दुकानदार और व्यापारी वर्ग था जो व्यापार करने के लिए यूरोप से बाहर की तरफ कदम रखा। यही वो व्यापारी वर्ग था जो धीरे-धीरे संगठित होकर के व्यापार करने लगा। भारत में आया Vasco da Gama, Columbus America गया व्यापार करने के लिए, और धीरे-धीरे इन देशों के साथ यूरोप का व्यापार इतनी तेजी से बढ़ा कि इसको व्यापारिक क्रांति की संज्ञा दी जाती है। और धीरे-धीरे यही व्यापारी अपने व्यापार की जरूरतों के हिसाब से भारत जैसे औपनिवेशिक देशों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए व्यापक स्तर पर उत्पादन करने लगे, मशीनों से उत्पादन करने लगे। मशीनों से लार्ज स्केल प्रोडक्शन इतनी तेजी से यूरोप में बढ़ा कि इसको हम औद्योगिक क्रांति की संज्ञा देते हैं, औद्योगिक क्रांति की संज्ञा देते हैं। यानी व्यापारिक क्रांति ने औद्योगिक क्रांति को जन्म देने में अहम भूमिका निभाई, और यही वो व्यापारी वर्ग था जो औद्योगिक क्रांति के बाद उद्योगपति या पूंजीपति वर्ग के रूप में उभर कर सामने आया। ये सब कुछ मार्क्स में हम लोगों ने बखूबी पढ़ा है।
व्यापारिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति। और एक साइड में अगर हम जाते हैं और इधर व्यापारिक क्रांति और औद्योगिक क्रांति जब हुई तो औद्योगिक क्रांति पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली के तहत हुई। निजी व्यापारियों ने, उद्यमियों ने, उद्योगपतियों ने, पूंजीपतियों ने मशीनों से लार्ज स्केल प्रोडक्शन को शुरू किया शुरू किया। इनका उद्देश्य था अधिक से अधिक लाभ कमाना। इस प्रक्रिया में जमकर शोषण हुआ, विषमता बढ़ी, गरीबी बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी, स्लम्स का विकास हुआ, नगरीकरण हुआ, कई प्रकार के नगरीय समस्याओं का आगमन हुआ। तो यूरोप में औद्योगिक क्रांति हो चुकी थी और औद्योगिक क्रांति के दुष्परिणाम दिखाई देने लगे थे, पहला पॉइंट। और दूसरी तरफ यूरोप में जो धर्म प्रधान समाज था, पोप और पादरी, राजा, सामंत कुलीन, कॉमनर्स, सामाजिक जीवन के सभी क्षेत्रों में धर्म का प्रभाव प्रबल था। उसी समय यूरोप में तर्क बुद्धिवाद का विकास होता है, मतलब तर्कसंगत विश्लेषण तेज हो जाता है। लोग अब हर घटना को तर्क के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं, हर घटना पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं, तर्क वितर्क करते हैं। और जहां तर्क का प्रभाव बढ़ेगा, ऑब्वियसली धर्म का प्रभाव कमजोर होगा। धर्म द्वारा बहुत सारी कही गई बातों पर लोगों ने तर्क करना शुरू किया, प्रश्न खड़ा करना शुरू किया। अरे भाई, धर्म का संबंध विश्वास से है, हनुमान जी हैं तो हैं, ये हमारा विश्वास है। इस पर जैसे ही तर्क करोगे ना, हनुमान जी का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा, धर्म का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। लेकिन लोगों ने तर्क करना शुरू किया। सबसे पहले धर्म द्वारा कही गई बातों पर तर्क करना शुरू किया। और उस समय एक और चीज जानने वाली है कि धर्म का प्रभाव इतना ज्यादा प्रबल था कि धर्म हर चीज के बारे में ज्ञान देना शुरू कर दिया था। इट्स इंक्रोचमेंट ऑफ रिलीजन, ये धर्म का इंक्रोचमेंट था। धर्म तो अलौकिक शक्ति में विश्वास और उससे जुड़े कर्मकांडों की एक व्यवस्था है। मैं अपनी पत्नी से बहुत मोहब्बत करता हूं, ये हमारा इमोशनल मामला है, लेकिन हमें इस इमोशन में अंधा नहीं होना चाहिए कि अब मैं कहने लगूं कि हर चीज को मेरी पत्नी ने बनाया है। यही हुआ था। धर्म प्रधान समाज में लोगों का धर्म से अथाह लगाव था, ये इमोशन का मामला था। लेकिन इस इमोशन का फायदा लोगों ने उठाया, पोप, पादरी, जो भी धर्म प्रमुख थे।
और उन्होंने हर घटना की व्याख्या करनी शुरू कर दी, हर घटना के बारे में धर्म ने बोलना शुरू कर दिया, नेचर के बारे में धर्म ने बोलना शुरू कर दिया। भूकेंद्रित सिद्धांत, पृथ्वी के चारों तरफ सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं, हर चीज के बारे में। राजा भगवान के प्रतिनिधि है, हमारे यहां इंडिया में पति परमेश्वर है। ये ये इंक्रोचमेंट था रिलीजन का। लेकिन जब तर्क बुद्धिवाद का विकास हुआ, जब विज्ञान का विकास हुआ, सबसे पहले विज्ञान का विकास प्राकृतिक जगत के बारे में हुआ। गैलीलियो ने, फिर कॉपरनिकस ने सूर्य केंद्रित सिद्धांत का प्रतिपादन किया कि पृथ्वी के चारों तरफ नहीं, सूर्य के चारों तरफ सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं। सोचो, अगर ये धर्म द्वारा कही गई बातों को मान लेते, विश्वास कर लेते कि नहीं पृथ्वी के चारों तरफ सारे ग्रह चक्कर लगाता है क्योंकि ऐसा क्रिश्चियनिटी में लिखा है, भूकेंद्रित सिद्धांत को स्वीकार कर लेते तो शायद ही सूर्य केंद्रित सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं कर पाते। इन्होंने सबसे पहले इस भूकेंद्रित सिद्धांत को अस्वीकार किया, डाउट किया, तभी तो जाकर तर्कसंगत तरीके से फिर इस को खोजने का प्रयास किया कि फिर आखिर किसके चारों तरफ सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं, और खोज निकाला। अगर विश्वास कर लेते तो फिर उनकी खोज आगे नहीं बढ़ पाती। धर्म द्वारा दिए गए ज्ञान जिसका स्रोत या जिसका आधार विश्वास था, इस धर्म द्वारा दिए गए ज्ञान पर इन्होंने अविश्वास किया, डाउट किया, और फिर वैज्ञानिक तरीके से कुछ नए ज्ञान की खोज रखी। इसी को विज्ञान कहा जाता है। विज्ञान वह ज्ञान है जिसको तर्कसंगत और व्यवस्थित तरीके से प्राप्त किया जाता है। विज्ञान वह ज्ञान है जो तथ्यों पर आधारित होता है, और तथ्य वो होते हैं जिसको जब चाहे तब जांचा जा सके। भैया आप जांच लो, सही है या गलत है। इस तरह से तर्क बुद्धिवाद के विकास ने विज्ञान के विकास को संभव बनाया। वैज्ञानिक क्रांति एक महत्वपूर्ण घटना के रूप में उभर कर सामने आई। पहले प्राकृतिक जगत के बारे में ढेर सारी धर्म द्वारा कही गई बातों को इस वैज्ञानिक क्रांति ने झूठा साबित कर दिया। और समझ सकते हो कि जब प्राकृतिक जगत के बारे में धर्म द्वारा कही गई बातें झूठी साबित हुई तो धर्म की प्रतिष्ठा गिरी। यूरोप में धर्म की प्रतिष्ठा गिरी, लोगों को धर्म द्वारा कही गई बातों पर डाउट होने लगा।
धर्म जो ज्ञान देता था बस दे देता था, सिद्ध नहीं करता था। यह आस्था और विश्वास पे आधारित था। वैज्ञानिकों ने जो ज्ञान दिया उस ज्ञान को उन्होंने सिद्ध किया। परिणाम हुआ वैज्ञानिकों द्वारा दिया गया ज्ञान लोगों को अपील करने लगा। शुरू शुरू में विज्ञान के इस विकास को धर्म ने विरोध किया, क्योंकि विज्ञान के इस विकास से धर्म का प्रभाव कमजोर हो रहा था, धर्म झूठा साबित हो रहा था। गैलीलियो को फांसी दे दी गई, कॉपरनिकस को अपना स्टेटमेंट छह साल तक वापस लेने के लिए कहा गया। छह साल सात साल तक कॉपरनिकस ने स्टेटमेंट को डर से दबा दिया, फतवा जारी कर देंगे, मार देंगे। धीरे धीरे धर्म के अंदर भी बहुत सारे तर्कसंगत विश्लेषण शुरू हुआ, जिसने प्रोटेस्टेंट वाद को जन्म दिया। तर्क बुद्धिवाद का प्रभाव प्रबल हो गया था, विज्ञान का विकास शुरू हो गया था, और विज्ञान के विकास के साथ यूरोप में धर्म के प्रभाव में कमी आने लगी। धर्म का जो हर क्षेत्र में जो ज्ञान था, अब उस ज्ञान पर लोगों को डाउट होने लगा। पोप ने कहा, भाइयों बहनों, ये हैं राजा जी, इनको भगवान ने हमारे ऊपर शासन करने के लिए भेजा है, भगवान के प्रतिनिधि हैं। पीछे से आवाज आई, बेवकूफ मत बनाइए पोप साहब, ये भगवान के प्रतिनिधि कैसे हो सकते हैं? मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, कुछ इस तरह की चीजें सुनती हो, मैं तुम्हारा पति हूं, मैं परमेश्वर। अब पत्नी बोलने लगे कि बहुत हो गया, अब बस कर, परमेश्वर है तो इसको सोना बना दे। कहने का मतलब है कि इस तरह की मान्यताओं का सामाजिक जीवन के क्षेत्र में भी जो इस तरह की मान्यताएं थी, क्योंकि सामाजिक नियमों का स्रोत धर्म था, सामाजिक मूल्यों का स्रोत धर्म था, तो समाज के जो मूल्य थे, नियम थे, समाज के बारे में जो धर्म द्वारा दिया गया ज्ञान था, उस ज्ञान पे भी लोग प्रश्न चिन्ह उठाना शुरू कर दिए। परिणाम राजतंत्र का विरोध और लोकतंत्र का आगमन। इंग्लैंड में 1688 में ग्लोरियस रिवॉल्यूशन हुआ, राजतंत्र को लोगों ने अस्वीकार किया। अगर धर्म प्रधान समाज होता तो शायद भगवान के प्रतिनिधि के रूप में राजा के सत्ता को लोग स्वीकार करते, कभी भी राजतंत्र का विरोध नहीं होता। लेकिन लोगों की सोच तार्किक और वैज्ञानिक हो रही थी। क्यों हो रही थी? तो ये तर्क बुद्धिवाद और विज्ञान का प्रभाव था। तर्क बुद्धिवाद और विज्ञान के विकास ने लोगों की सोच को प्रभावित किया।
प्राकृतिक जगत के बारे में वैज्ञानिकों ने जो धर्म द्वारा कही गई बातों को झूठा साबित किया, सामाजिक जीवन के बारे में भी धर्म द्वारा कही गई बातों पर प्रश्न चिन्ह उठाया जाने लगा। और राजनीतिक व्यवस्था के बारे में धर्म द्वारा कही गई बातों का विरोध हुआ और लोकतंत्र का आगमन हुआ। सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, हर क्षेत्र में अब यहां पर दो घटनाओं की चर्चा हमने करी। एक घटना, विज्ञान के विकास के साथ यूरोप में धर्म का प्रभाव कमजोर हो रहा था, और दूसरी घटना, औद्योगिक क्रांति के दुष्परिणाम दिखाई देने लगे थे। अब हम इन दोनों ही घटनाओं से, उस समय की सामाजिक पृष्ठभूमि थी, दोनों ही घटनाओं को हम देखें तो यूरोप में सामाजिक समस्याओं का उद्भव हो चुका था। यूरोप में सामाजिक एकता की समस्या उत्पन्न हो चुकी थी। अब थोड़ा सा दिमाग लगा हुआ, हम एक हजार लोगों का समाज है, सपोज करो कोई एक समाज है इसमें एक हजार लोग हैं। एक हजार लोगों ने कोई नियम बनाया, कोई तरीका काम करने का, इस तरीके पर जब एक हजार लोग सहमत हुए तो सामाजिक नियम कहलाया, राइट। एक हजार लोग किसी भी व्यवहार के तरीके पर इसलिए सहमत हुए होंगे क्योंकि उस तरीके से काम करने से एक हजार लोगों की सबकी आवश्यकताएं पूरी होती होगी। हम कोई काम करते हैं, हम कोई क्रिया करते हैं तो क्यों करते हैं? मनुष्य धरती पर आया, उसकी आवश्यकता थी, आवश्यकता को पूरा करने के लिए उसने कुछ किया। हमने, आपने, सब हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कुछ करते हैं, ध्यान रखो। लेकिन हमने जब अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विशेष तरीके से कुछ किया और उससे दूसरे की आवश्यकताएं बाधित होगी तो शायद वो उस पर एग्री नहीं होगा, वो उसका विरोध करेगा या फिर हमारी क्रिया का जवाब नहीं देगा, अंतःक्रिया नहीं होगा, संबंध नहीं बनेगा, समाज नहीं बनेगा। लेकिन अगर वो तरीका उसे भी पसंद आया, उस तरीके से अगर हम व्यवहार करते हैं, क्रिया करते हैं, तो उसकी भी जरूरतें पूरी होती है, एग्री। तीसरा भी, चौथा भी, पांचवा भी, सब उस तरीके पर सहमत हुए क्योंकि वो ऐसा बेहतर तरीका था जिससे केवल मेरी ही नहीं बल्कि सबकी आदर्श तरीके से आवश्यकताएं पूरी होती थी, आदर्श रूप से आवश्यकता पूरी हो रही थी। उस तरीके को हम सबने मान्यता दे दी, समाज ने मान्यता दे दी। समाज द्वारा मान्यता प्राप्त व्यवहार के तरीके को हम सामाजिक नियम कहते हैं।
उस समय का समाज धर्म प्रधान समाज था, मध्यकाल का समाज। हम सब धर्म को स्वीकार करते थे और व्यवहार का क्या तरीका हो वो डिसाइड धर्म करता था। धर्म के प्रमुख पोप पादरी करते थे, वो भगवान के नाम पे करते थे। वो कहते थे भगवान ने ही ऐसा कहा है, क्योंकि सब भगवान में असीम आस्था रखते थे, सबका धर्म पर विश्वास था, धर्म प्रधान समाज था, इसलिए धर्म द्वारा बनाए हुए नियमों को सभी स्वीकार करते थे। एक हजार लोग हैं तो एक हजार लोग स्वीकार करते थे। और जब एक हजार लोग उन सामाजिक नियमों पे सहमत हैं, मूल्यों पे सहमत हैं, ऐसी स्थिति को हम मूल्य एकमत्यता कहते हैं। ध्यान देना, बहुत बार ये शब्द आएगा, वैल्यू कंसेंसस कहते हैं। सामाजिक मूल्यों और नियमों, यहां मूल्य और नियम को हम साथ साथ यूज करेंगे, ये ध्यान रहे। हालांकि टेक्निकली अलग अलग है, हम साथ साथ यूज करेंगे। तो सामाजिक मूल्यों और सामाजिक नियमों पे एक सहमति थी, एक कंसेंसस था, due to religion, due to religion, क्योंकि रिलीजन पर हम एक हजार लोग मानते थे, हम हजारों लोग धर्म को स्वीकार करते थे, ईश्वर को स्वीकार करते थे, धर्म ग्रंथों को स्वीकार करते थे। तो धर्म द्वारा कही गई बातों को स्वीकार करेंगे, धर्म द्वारा बनाए हुए नियमों को स्वीकार करेंगे, मूल्यों को स्वीकार करेंगे। मूल्य एकमत्यता की स्थिति थी, मूल्य एकमत्यता की स्थिति थी। अगेन आई रिपीट, मूल्य एकमत्यता की स्थिति थी। और जब हम लोग सब इन सामाजिक नियमों और मूल्यों पर सहमत होंगे बच्चा, तो हम उन्हीं नियमों के अनुसार व्यवहार करेंगे। अब जब हम सब उन्हीं नियमों के अनुसार व्यवहार करेंगे तो हमारे व्यवहारों में एक रूपता होगा। आप जैसा हमसे व्यवहार की अपेक्षा रखें हम वैसा ही करेंगे, हम जैसा आपसे व्यवहार की अपेक्षा रखे हैं आप वैसा ही करेंगे, क्योंकि व्यवहार करने का एक ही तरीका फिक्स है जिसको समाज ने निर्धारित किया, धर्म ने निर्धारित किया। तो जहां समाज में मूल्यों पर, नियमों पर एकमत्यता होती है, ध्यान दो, वहां सबका व्यवहार नियमों के अनुरूप होता है। वहां सबका व्यवहार नियमों के अनुरूप होता है, यानी उनके व्यवहारों में अनुरूपता पाई जाती है। मूल्य एकमत्यता अनुरूपता को संभव बनाती है। और जहां मूल्य एकमत्यता नहीं होती है, ध्यान दो, एक हजार लोग हैं, उसमें से पांच छह सौ लोग कहते हैं कि व्यवहार का यह तरीका सही है और पांच सौ लोग कहते हैं कि यह तरीका ठीक नहीं है, व्यवहार का यह तरीका सही है। उसमें से दो तीन सौ लोग एक तीसरा तरीका बताते हैं, एक दो तीन सौ लोग उसमें से चौथा तरीका बताते हैं। एक हजार लोग दो तीन सौ एक पहले वाले तरीके से, दो तीन सौ एक नया तरीका खोज दिए, दो तीन सौ एक नया तरीका खोज दिए, दो तीन सौ एक नया तरीका खोज दिए। यह स्थिति मूल्य एकमत्यता की स्थिति नहीं कही जाएगी। यहां समाज के मूल्यों और नियमों पर सहमति नहीं है।
ऐसे में 300 लोग अलग तरीके से व्यवहार करेंगे, 300 लोग अलग तरीके से व्यवहार करेंगे, तीन ढाई सौ लोग अलग तरीके से व्यवहार करेंगे। अब जो हमारा तरीका व्यवहार का होगा वो बाकी लोगों को स्वीकार नहीं होगा, तो ये क्या कहलाएगा? अनुरूपता या विचलन। तो समाज से यानी 700-800 लोगों के तरीकों से हटकर किया गया व्यवहार, विचलन, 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 विचलन। हर आदमी एक दूसरे के व्यवहार के तरीके की निंदा करेगा, हर आदमी एक दूसरे के व्यवहार का तरीके की आलोचना करेगा, स्वीकार नहीं करेगा, क्रिया का जवाब नहीं देगा, इंटरेक्शन में समस्याएं आएगी, कई तरह की समस्याएं उभर कर सामने आएगी। जहां समाज के सारे लोग नियमों और मूल्यों पर सहमत होते हैं, जहां समाज में मूल्य एकमत्यता की स्थिति होती है, वहां सबके व्यवहारों में अनुरूपता पाई जाती है। और यही स्थिति एकता की स्थिति है। ध्यान दो, इसी को हम सामाजिक एकता कहेंगे ना, जहां सब समाज के नियमों और मूल्यों के अनुसार व्यवहार कर रहे हैं। यही स्थिति सामाजिक संगठन की स्थिति कही जाएगी। लेकिन जहां लोग मूल्यों और नियमों से हटकर व्यवहार करने लगे, जहां समाज में अनुरूपता के जगह विचलन आ जाए, डेविएंस, नियमों से मूल्यों से डेविएट करके व्यवहार करना, डेविएंस, विचलन, नियमों और मूल्यों के अनुरूप व्यवहार करना, अनुरूपता, विचलन, अनुरूपता, विचलन, जहां विचलन बढ़ जाए वहां क्रिया अंतःक्रिया दुष्प्रभावित होगी, सामाजिक संगठन कमजोर हो जाएगा, सामाजिक विघटन की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। और ऐसे ही समाज में ढेर सारी समस्याओं का प्रादुर्भाव होगा, समस्याओं का, समस्याओं का, समस्याओं का। What is the meaning of समस्या? अरे यार, समस्या जो समाज के सोच से हटके हो समस्या है। कल तक सती प्रथा समस्या नहीं थी क्योंकि समाज इसको स्वीकार करता था। आज के चश्मे से सती प्रथा एक समस्या है। कल तक दहेज प्रथा समस्या नहीं थी क्योंकि समाज इसको स्वीकार करता था। आज के डेट में समस्या है ये क्योंकि समाज इसको सही नहीं मानता है। कल तक विधवा विवाह निषेध समाज के द्वारा मान्यता प्राप्त एक व्यवहार का तरीका होता था। आज विधवा विवाह निषेध एक समस्या है। कल तक बाल विवाह एक समाज का नियम था, आज बाल विवाह एक समस्या है। समस्या वो होता है जो समाज के अनुरूप नहीं होता, समाज की इच्छाओं के अनुरूप नहीं होता। ध्यान दो। और जब समाज में समाज की इच्छाएं ही भिन्न भिन्न हो गई, जब समाज में मूल्य एकमत्यता ही नहीं रही, तो ऐसे समाज में समस्याओं का तो अंबार लग जाएगा।
समाज के मशीन को आप समझो, समाज के मैकेनिज्म को आप समझो, कहीं कुछ नहीं करना है। धरती, अन्य जानवर, मनुष्य, मनुष्य की आवश्यकताएं, आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमने एक दूसरे से क्रिया अंतःक्रिया किया और आवश्यकताओं को पूरा किया। हम दिमाग वाले थे, हमने सोचा मिलके सबने कि कौन सा तरीका हो जिससे हम सबकी बेहतर तरीके से आवश्यकताएं पूरी हो। उस तरीके पे हम सबने मुहर लगा दी। सोशली रिकॉग्नाइज्ड बिहेवियर, उसी को सामाजिक नियम कहा गया, उसी को सामाजिक मूल्य कहा गया। अब सब उसी समाज के नियमों के अनुसार व्यवहार कर रहे हैं, तो समाज में अनुरूपता बनी हुई है, संगठन बना हुआ है, एकता बनी हुई है और सबकी आवश्यकताएं प्रॉपर पूरी हो रही है। लेकिन जैसे तरीकों पे मत भिन्नता आई, वैसे ही क्रिया अंतःक्रिया में डिस्टर्बेंस होगा। हम चाहेंगे कि आप ऐसे करोगे लेकिन आप दूसरे तरीके से करोगे क्योंकि आप उसी को सही मानते हो। I hate marriage, I hate marriage, ये क्या बकवास है। विवाह करो, गले में एक पति को लटका लो, एक पत्नी को लटका लो, nonsense behaviour. Sex natural phenomena है, हम किसी से करें, मेरी मर्जी, फ्रीडम होना चाहिए, हम किसी के साथ रहें। ये विवाह और मैरिज और गले में सूत्र बांधना ये बकवास है। इस सोच ने, इस थॉट ने लिव इन रिलेशनशिप को जन्म दिया और इस लिव इन रिलेशनशिप के फिनोमेना ने हमारे मैरिज, जो कि हमारे समाज में सेक्स करने का समाज द्वारा मान्यता प्राप्त तरीका था, प्रजनन करने का समाज द्वारा मान्यता प्राप्त तरीका था, विवाह समाज द्वारा बनाए हुए नियमों का एक पुंज है। विवाह एक संस्था है, नियमों का एक पुंज है जिसके द्वारा एक कपल सेक्स करने के लिए, प्रजनन करने के लिए, साथ रहने के लिए समाज से परमिशन लेता है, समाज से मान्यता प्राप्त करता है। लेकिन जब समाज में मतभिन्नता आ गई, जब तक इस तरीके पर समाज में मूल्य एकमत्यता थी, सहमति थी, तब तक सारे लोग विवाह के बाद ही सेक्स करते थे, साथ रहते थे, प्रजनन करते थे। अगर कोई गलती से ऐसा किया, समाज उसकी निंदा करता था, अवैध संबंध कहलाता था, अवैध संतान कहलाता था, लोग साथ साथ नहीं रह सकते थे। आज भी हमारे ग्रामीण समाज में इसी मूल्य और नियमों पर सहमति है। आप अपने गांव में जाकर लिव इन रिलेशनशिप में रहकर दिखाओ, आप अपने गांव में जाकर बिना विवाह के किसी लड़की के साथ रहकर दिखाओ, बच्चा पैदा करके दिखाओ। अभी भी समाज में विवाह पर मूल्य एकमत्यता बनी हुई। लेकिन यूरोप के समाज में एक नया थॉट, युवाओं में उभर कर सामने आया और इसने लिव इन रिलेशनशिप को जन्म दिया। वो अब विवाह से छुपकर नहीं, सरेआम वो इसको डिनाई करते हैं, वो एक अलग सामाजिक नियम को बनाते हैं। इससे क्या हुआ? सामाजिक नियमों पे सहमति खत्म हुई, मूल्य एकमत्यता खत्म हुई और डिफरेंट टाइप का व्यवहार शुरू हुआ। अब एक के लिए एक समस्या, एक के लिए एक खराब, नए के लिए विवाह खराब, और जो विवाह वाले सोच वाले लोग हैं वो कहेंगे कि ये सब नालायक हो गए हैं, ये सब चरित्रहीन हो गए हैं, ये लड़की बिना विवाह के लड़के के साथ रह रही है, छी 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 छी। उनकी सोच में वो अलग है। तो हमेशा ध्यान रखो कि समाज का जो मैकेनिज्म है, समाज का जो मशीन है, समाज का जो कार्य प्रणाली है, ये बड़ा सिस्टमेटिक है। जैसे तुम्हारे मशीन में, जैसे तुम्हारे लैपटॉप के हल कल पुर्जे एक जगह से एक जगह फिट है, किसी तार को किसी से हटाकर किसी दूसरे में जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं तुम्हारा लैपटॉप नहीं चलेगा। इसके साथ कौन कैसे जुड़ा हुआ है, उस तरह से समाज भी बड़े व्यवस्थित तरीके से बना हुआ। और समाज की जैसे ही मूल्य एकमत्यता भंग होती है, कई तरह की समस्याएं उभर कर सामने आती है। सामाजिक एकता की समस्या उभर कर सामने आती है, समाज में विघटन की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, समाज में कई तरह की समस्याओं का उभार होता है। यूरोप में ये, ये हो चुका था। यूरोप में वैज्ञानिक क्रांति ने धर्म के प्रभाव को कमजोर किया था। चूंकि पहले धर्म प्रधान समाज में धर्म मूल्यों का स्रोत था, इसलिए समाज में मूल्य एकमत्यता बनी हुई थी और सब मूल्यों और नियमों के अनुरूप व्यवहार करते थे। अगेन I repeat, मध्यकालीन समाज में, धर्म प्रधान समाज में धर्म मूल्यों और नियमों का स्रोत था। सभी धार्मिक थे और सभी इन मूल्यों और नियमों पर सहमत थे, मूल्य एकमत्यता थी। फलतः सब इन मूल्यों नियमों के अनुरूप व्यवहार करते थे। समाज में एकता, समाज में संगठन बना हुआ था। लेकिन यूरोप में तर्क बुद्धिवाद और विज्ञान के विकास ने धर्म के प्रभाव को कमजोर किया, मूल्य एकमत्यता को कमजोर किया। धर्म का प्रभाव कमजोर होगा तो मूल्य एकमत्यता को कमजोर किया और विचलन को जन्म दिया। फलतः सामाजिक एकता कमजोर हुई, सामाजिक संगठन कमजोर हुआ, सामाजिक एकता कमजोर हुई, सामाजिक संगठन कमजोर हुआ और समाज में ढेर सारी समस्याओं का प्रादुर्भाव हुआ।
हर जगह राजतंत्र का विरोध हो रहा है, पुरुष डोमिनेंसी का विरोध हो रहा है, महिलाएं लिंग समानता की मांग कर रही है। समझिए आ रहा मेरी बात? उधर राजनीतिक समानता की बात की जा रही है, स्वतंत्रता चाहिए, अभिव्यक्ति की आजादी, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, तमाम तरह की चीजें, वोट देने, पूरा का पूरा यूरोप का समाज डिस्टर्बेंस के दौर से गुजर रहा था। तो एक तरफ विज्ञान के विकास ने धर्म के प्रभाव को कमजोर करके सामाजिक एकता की समस्या को उत्पन्न किया था, मूल्य एकमत्यता की समस्या को उत्पन्न किया था, कमजोर किया था, तो दूसरी तरफ औद्योगिक क्रांति के भी दुष्परिणाम सामने आने लगे थे और इससे भी ढेर सारी समस्याएं उभर कर सामने आने लगी थी। कुल मिलाकर यूरोप में सामाजिक एकता, सामाजिक संगठन कमजोर हुआ था और सामाजिक विघटन की स्थिति उत्पन्न हुई थी। ये था उस समय की सामाजिक पृष्ठभूमि। आपके सामने स्क्रीन पर है, जिसको कि मैंने डील किया, अभी आपको समझाया। सामाजिक पृष्ठभूमि, विज्ञान का विकास, धर्म के प्रभाव का ह्रास, आगे आप जोड़ते जाना, धर्म के प्रभाव के ह्रास से मूल्य एकमत्यता कमजोर, ठीक है, विचलनकारी व्यवहार में वृद्धि और सामाजिक एकता की समस्या। तीसरी घटना, औद्योगिक क्रांति के दुष्परिणाम। इसने भी कई तरह की समस्याओं को जन्म दिया था और ये ऊपर से जुड़ी हुई है। ये सबसे सामाजिक एकता की समस्या, डन, सामाजिक एकता की समस्या, ये Durkheim कालीन यूरोप की प्रमुख घटना थी। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि उस समय की सामाजिक परिस्थितियां कैसी थी 1800। अब चलते हैं हम लोग थोड़ा उस समय के बौद्धिक परिदृश्य पर नजर डालते हैं। उस समय का बौद्धिक परिदृश्य क्या था? एक बौद्धिक परिदृश्य आदर्शवाद, आदर्शवाद याद होगा, भौतिकवाद, आदर्शवाद, आदर्शवादी विचारक थे। यूनिवर्सिटी में अब चलो हम लोग चलते हैं, यूनिवर्सिटी में चलते हैं जहां प्रोफेसर लोग हैं, बुद्धिजीवी लोग हैं। ये यूनिवर्सिटी भी कई अलग-अलग गुटों में बटा हुआ था। ये विद्वानों का गुट, बौद्धिकों का गुट अलग-अलग था। कुछ विद्वान आदर्शवादी विचारधारा के समर्थक थे। समाज को देखने का, जगत को देखने का उनका नजरिया बिल्कुल अलग था। वो जगत के मूल में आइडिया को, विचारों को महत्व दे रहे थे। वो जगत को विचारों की अभिव्यक्ति के रूप में स्वीकार कर रहे थे। समाज में व्यक्ति की सोच को, व्यक्ति के विचारों को महत्व दे रहे थे समाज के निर्माण में। यहां ज्यादा नहीं जाएंगे, बस इतना ही। उधर प्रत्यक्षवाद का विकास हो चुका था, या अगर हम कहें तो अगस्त कॉम्टे सोशियोलॉजी की नींव रख चुके थे। समाज कई तरह की समस्याओं से जूझ रहा था, समाज में विघटन की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। ये हम लोगों ने सामाजिक परिदृश्य में देखा। उधर वैज्ञानिक प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुके थे। शुरू शुरू में तो वैज्ञानिकों का विरोध हुआ, लेकिन अब लोगों को लगने लगा कि नहीं भाई, वैज्ञानिक जो कहते हैं वो एकदम सिद्ध कर देते हैं, यही तो सत्य घटना को बताते हैं। ये धर्म वाले पोप पादरी तो झूठे हैं। देखो एक लंबे समय तक प्राकृतिक जगत के बारे में कितनी झूठी झूठी बातें इन्होंने बता रखी थी, लेकिन वैज्ञानिकों ने एकदम सही कहा और सिद्ध भी कर दिया। धीरे धीरे समाज में विज्ञान की प्रतिष्ठा बढ़ रही थी। वैज्ञानिक पद्धति को ज्ञान प्राप्ति के श्रेष्ठतम तरीके के रूप में स्वीकार किया जा रहा था। वैज्ञानिक पद्धति को ज्ञान प्राप्ति के श्रेष्ठतम तरीके के रूप में स्वीकार किया जा रहा था। सत्य ज्ञान को कैसे प्राप्त किया जाए तो वैज्ञानिक पद्धति से प्राप्त किया जाए, अनुभविक पद्धति से प्राप्त किया जाए, ये स्वीकार किया जा रहा था। और दूसरी तरफ विज्ञान के विकास का जो धर्म के ऊपर प्रभाव पड़ा, धर्म का प्रभाव कमजोर हुआ, मूल्य एकमत्यता कमजोर हुई, समाज डिस्टर्ब हुआ। उधर औद्योगिक क्रांति ने भी समाज को डिस्टर्ब किया था, पूंजीवाद के विकास ने। उसी यूरोप में उसी फ्रांस में अगस्त कॉम्टे नाम के एक विचारक का जन्म हुआ। ध्यान देना, वहीं पर औद्योगिक क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति सब हो चुकी थी, पूरा फ्रांस भी डिस्टर्ब चल रहा था। मतलब कहें कि समाज का मशीन खराब हो गया था। उसी समय अगस्त कॉम्टे नाम का विचारक आया फ्रांस में और उसने कहा कि भाइयों बहनों, आज समाज का मशीन खराब हो गया है, समाज में ढेर सारी समस्याओं का प्रादुर्भाव हुआ है और आज हम इस समाज की समस्याओं को दूर नहीं कर पा रहे। हम इसलिए समाज की समस्याओं को दूर नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हम समाज के कार्य प्रणाली को नहीं समझ पाए हैं, समाज के मशीन को हम नहीं समझ पाए हैं, समाज के मैकेनिज्म को हम नहीं समझ पाए और इसलिए नहीं समझ पाए हैं क्योंकि समाज के बारे में जो हमारा ज्ञान है वो मिथ्या ज्ञान है, फॉल्स नॉलेज है, गलत ज्ञान है। अभी तक जो हमारे पास ज्ञान है वो गलत ज्ञान है। अगर समाज के बारे में हमें सही सही ज्ञान की प्राप्ति हो तब जाकर हम समाज के मशीन को, समाज के मैकेनिज्म को, समाज के कार्य प्रणाली को समझेंगे। और जब हम समाज के कार्य प्रणाली को समझ लेंगे तो हम इन समाज की समस्याओं को भी दूर कर पाएंगे, समाज की इन समस्याओं को दूर कर पाएंगे। इसी आवश्यकता को केंद्र में रखकर अगस्त कॉम्टे ने, जो कि फ्रांस के रहने वाले थे, एक साइंस के विद्यार्थी थे, एक इंजीनियर थे, उन्होंने कहा कि समाज का भी एक विज्ञान होना चाहिए, समाज का भी एक विज्ञान होना चाहिए, समाज का भी एक प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान होना चाहिए, जो समाज का ठीक उसी तरह अध्ययन करेगा जिस तरह प्राकृतिक वैज्ञानिक प्राकृतिक घटनाओं का करते हैं। समाज का भी एक विज्ञान होना चाहिए जो समाज का वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करेगा और समाज के बारे में सही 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 ज्ञान प्राप्त करेगा। जिस तरह से प्राकृतिक विज्ञान में वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करके प्राकृतिक घटनाओं के बारे में बिल्कुल सही सही ज्ञान प्राप्त किया जा रहा, उस समय ऐसा हो रहा था।
समाज का भी सही सही ज्ञान प्राप्त किया जाएगा। और समाज के बारे में जब हमारे पास सही ज्ञान होगा तो हम समाज के इस मैकेनिज्म को समझ पाएंगे, समाज की कार्यप्रणाली को समझ पाएंगे, इस मशीन रूपी समाज के कौन कौन से अंग हैं, कैसे काम करते हैं, कैसे एक दूसरे से जुड़े हैं, एक कल पुर्जे, इन सबको हम समझ पाएंगे। और जब हम इन सबको समझ पाएंगे तभी जाकर हम इन समस्याओं का समाधान कर पाएंगे। इसलिए अगर समाज को विकास के पथ पर अग्रसर करना है, अगर समाज को प्रगति की ओर बढ़ाना है, समाज की इन समस्याओं को दूर करना है, तो समाज के बारे में, समाज के मैकेनिज्म के बारे में हमारे पास सही जानकारी होनी चाहिए, सही समझ होनी चाहिए। और ये तभी संभव है जब समाज के बारे में सही ज्ञान मिले। और समाज के बारे में सही ज्ञान, वस्तुनिष्ठ ज्ञान, सत्य ज्ञान तभी प्राप्त हम कर पाएंगे जब हम समाज का वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करें। हम समाज का भी वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करें। देखो, प्राकृतिक विज्ञान आ चुका है, प्राकृतिक घटनाओं का वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करके प्राकृतिक घटनाओं के बारे में सही सही ज्ञान वहां दिया जा रहा। हम समाज के बारे में भी सही सही ज्ञान प्राप्त कर पाएंगे। इसलिए समाज का एक विज्ञान हो। और इस तरह से अगस्त कॉम्टे ने समाज के विज्ञान के रूप में एक विषय की नींव रखी। इसका नाम दिया उन्होंने सोशल फिजिक्स। नाम से भी समझ सकते हो कि सोशियोलॉजी का नेचर क्या है। सोशल फिजिक्स जो बाद में सोशियोलॉजी कर दिया उन्होंने। सोशल फिजिक्स, सोशियोलॉजी। और यहीं पर अगस्त कॉम्टे ने दो तीन बातें बताई। सबसे पहले उन्होंने कहा कि सोशियोलॉजी एक साइंस है, सोशियोलॉजी एक नेचुरल साइंस की तरह साइंस है, जो नेचुरल साइंस की पद्धति से समाज का अध्ययन करेगा और समाज के बारे में सही ज्ञान को प्राप्त करेगा। समाज शास्त्र की विषय वस्तु समाज है। विषय वस्तु के बारे में, प्रकृति के बारे में और अध्ययन पद्धति के बारे में अगस्त कॉम्टे ने क्या कहा समझ लो। विषय वस्तु के बारे में, प्रकृति के बारे में और अध्ययन पद्धति के बारे में। विषय वस्तु के बारे में, प्रकृति के बारे में, अध्ययन पद्धति के बारे में अगस्त कॉम्टे ने क्या कहा और उसी को मॉडिफाई किया Emile Durkheim ने। ध्यान रखने वाली बात है। तो Emile Durkheim के सारे के सारे विचार अगस्त कॉम्टे के विचारों का मॉडिफिकेशन है, उसी से जुड़ा हुआ है। अगस्त कॉम्टे ने कहा समाजशास्त्र की विषय वस्तु समाज है।
बोला इसके बारे में और बातें अभी हम नहीं चर्चा करेंगे, लेकिन मोटा मोटी समाज है, सामाजिक घटनाएं हैं, परंतु विषय वस्तु का बिल्कुल स्पष्टीकरण उन्होंने नहीं किया, बिल्कुल क्लियर कट डिवीजन नहीं किया, जिसके आधार पर समाजशास्त्र को अन्य विषयों से अलग किया जा सके, समाजशास्त्र को राजनीति विज्ञान से अलग किया जा सके, समाजशास्त्र को अर्थशास्त्र से अलग किया जा सके, समाजशास्त्र को मनोविज्ञान से अलग किया जा सके। भाई उनकी विषय वस्तु कुछ और है और सोशियोलॉजी की विषय वस्तु कुछ और है। विषय वस्तु के बारे में उतना स्पष्ट विभाजन इन्होंने नहीं किया। इन्होंने सीधे समाजशास्त्र को समाज का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान बताया। पहला पॉइंट, विषय वस्तु का स्पष्टीकरण Émile Durkheim साहब ने किया। विषय वस्तु के बारे में जो अस्पष्टता बनी हुई थी, इसी अस्पष्टता के कारण सोशियोलॉजी को एक अलग स्वतंत्र विषय के रूप में रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा था। इसी अस्पष्टता के कारण सोशियोलॉजी को एक अलग विषय के रूप में रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा था। Émile Durkheim ने सोशियोलॉजी के विषय वस्तु को बिल्कुल क्लियर किया, सोशियोलॉजी के विषय वस्तु को अन्य सामाजिक विज्ञानों से बिल्कुल पृथक किया और सोशियोलॉजी को एक स्वतंत्र विषय के रूप में रिकॉग्नाइज करवाया, मान्यता दिलवाया और विश्वविद्यालयों में एक स्वतंत्र विषय के रूप में पाठ्यक्रम शुरू करवाया। Durkheim क्या किया वो बाद में हम पढ़ेंगे टॉपिक में। प्रकृति के बारे में अगस्त कॉम्टे ने कहा कि समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान है, नेचुरल साइंस की तरह साइंस है। जैसे ही उन्होंने ये कहा, आदर्शवादियों ने इसका विरोध करना शुरू किया और कहा कि समाज का कोई नेचुरल साइंस की तरह साइंस नहीं हो सकता है, समाज का विज्ञान संभव ही नहीं है। Durkheim ने इस बात को सिद्ध किया। थोड़ी बहुत खामियां थी उसको व्यवस्थित किया और समाजशास्त्र को प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान बनाने पर बल दिया। तो Durkheim ने अगस्त कॉम्टे की ही तरह समाजशास्त्र की प्रकृति को निर्धारित किया और कहा कि समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान है। कॉम्टे से थोड़ा बहुत अंतर किया।
तीसरा, समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धति। समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धति Durkheim ने कहा प्रत्यक्षवादी पद्धति, पॉजिटिविज्म के जनक माने जाते हैं Durkheim. वो कहते हैं समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञान की अध्ययन पद्धति का प्रयोग करेगा सामाजिक घटनाओं के अध्ययन। वो क्या पद्धति है भाई? प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण की पद्धति। समाजशास्त्री सामाजिक घटनाओं का प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण करेगा, इंपेरिकल मेथड, अनुभविक पद्धति। खुद समाजशास्त्री सामाजिक घटनाओं को जाएगा, देखेगा, ये विश्वास पर आधारित नहीं होगा। ऑब्वियसली सोचने वाली बात है कि उस समय जो धर्म द्वारा दिया गया ज्ञान था समाज के बारे में, वो विश्वास पर आधारित था। अगस्त कॉम्टे ने कहा कि नहीं भाई, हम कुछ भी नहीं मानेंगे, हम उसी को सत्य मानेंगे जिसको हम अपने ज्ञानेंद्रियों के द्वारा निरीक्षण करेंगे, देखेंगे, हम उसी को सत्य मानेंगे। पति प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण के द्वारा समाजशास्त्री करेगा। तथ्य वो होंगे जिसको जब चाहे तब जांचा जा सकता है। तो कुल मिलाकर उन्होंने यह स्थापित किया कि समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धति प्रत्यक्षवादी पद्धति होगी, जहां समाजशास्त्री प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण के द्वारा सामाजिक घटनाओं के बारे में ज्ञान प्राप्त करेगा और उसी ज्ञान को सही माना जाएगा। जो निरीक्षणीय नहीं है, हनुमान जी हैं, ये निरीक्षणीय नहीं है, इसको ऑब्जर्वेशन नहीं किया जा सकता, उसको सोशियोलॉजी के विषय वस्तु में शामिल नहीं किया जाएगा। सोशियोलॉजी तो समाज के उन्हीं घटनाओं के बारे में इस किताब में विश्लेषण होगा। समाजशास्त्री प्रत्यक्षवादी पद्धति से, प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण से जो भी प्राप्त करेगा ज्ञान, उसी ज्ञान को इसमें लिखेगा। इस तरह से अगस्त कॉम्टे ने कहा कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु समाज है, समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान है और समाजशास्त्र प्रत्यक्षवादी पद्धति से सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करेगा और सामाजिक घटनाओं के बारे में सत्य ज्ञान को, सही ज्ञान को प्राप्त करेगा। ये अगस्त कॉम्टे की कहानी थी। अध्ययन पद्धति के बारे में भी अगस्त कॉम्टे ने जो प्रत्यक्षवादी पद्धति को प्रस्तावित किया तो वहां पर भी थोड़ी बहुत अस्पष्टता की स्थिति थी जिसको और व्यवस्थित करने की जरूरत थी। Emile Durkheim ने अगस्त कॉम्टे के विषय वस्तु के बारे में विचारों को और व्यवस्थित किया। Emile Durkheim ने समाजशास्त्र की प्रकृति क्या होगी इसके बारे में अगस्त कॉम्टे के विचारों को और व्यवस्थित किया। Emile Durkheim ने समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धति, प्रत्यक्षवादी पद्धति को के बारे में अगस्त कॉम्टे के विचारों को और व्यवस्थित किया और सोशियोलॉजी को एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में स्थापित किया। अब यहां पर थोड़ा सा गैप है जो मैं क्लियर कर दूं। अगस्त कॉम्टे एक कहकर मर गए कि समाज का एक विज्ञान होना चाहिए, मामला फंसा कहां था। लेकिन अगस्त कॉम्टे प्रत्यक्षवादी पद्धति को भी प्रस्तावित करके चले गए थे। लेकिन समाज के बारे में अध्ययन करने के लिए और सारे विषय तो थे ना, मनोविज्ञान था, अर्थशास्त्र था, राजनीति शास्त्र था, इसमें समाज के अलग-अलग पक्षों का अध्ययन किया जाता था। लोगों ने क्या किया, इन विषयों ने क्या किया कि इन विषयों ने अगस्त कॉम्टे के प्रत्यक्षवादी पद्धति को अपना लिया, वैज्ञानिक पद्धति को अपना लिया और वैज्ञानिक पद्धति से अपने अपने विषय वस्तु का अध्ययन करना शुरू किया। राजनीति शास्त्र में राजनीतिक घटनाओं का अध्ययन वैज्ञानिक पद्धति से किया जाने लगा, अर्थशास्त्र में आर्थिक घटनाओं का अध्ययन वैज्ञानिक पद्धति से किया जाने लगा। मूल मुख्य रूप से मनोविज्ञान में मनोवैज्ञानिक घटनाओं का अध्ययन वैज्ञानिक पद्धति से किया जाने लगा। इन विषयों ने भी अपने को सामाजिक विज्ञान के रूप में रिकॉग्नाइज करना शुरू किया। अगस्त कॉम्टे की असली बात क्या थी कि भैया समाज के बारे में गलत ज्ञान है, समाज के बारे में सही ज्ञान प्राप्त करो और सही ज्ञान वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करने से आएगा। समाज का एक विज्ञान होना चाहिए जो वैज्ञानिक पद्धति से अध्ययन करेगा, प्रत्यक्षवादी पद्धति से अध्ययन करेगा। असली बातें तो अगस्त कॉम्टे की यही थी और अगस्त कॉम्टे की इन बातों को अन्य सामाजिक विज्ञानों ने अपना लिया। अब सोशियोलॉजी की जरूरत ही महसूस नहीं हो रही थी। जब समाज का विज्ञान होना चाहिए जो प्रत्यक्षवादी पद्धति से अध्ययन करेगा, फिर वाई सोशियोलॉजी, फिर एक नया विषय बनाने की क्या जरूरत है? एक नया विषय बनाया जाए, यूनिवर्सिटी में एक नया विषय शुरू किया जाए, एक नया विभाग बनाया जाए, विभाग अध्यक्ष बनाया जाए, ढेर सारा प्रोफेसर और लेक्चरर को बहाल किया जाए, इस विषय को पढ़ाया जाए। इस विषय में क्या पढ़ाया जाएगा? एक अलग विषय की क्या जरूरत है? ये अधूरा काम रह गया था अगस्त कॉम्टे का। इस अधूरे काम को Emile Durkheim ने पूरा किया। इस अधूरे काम को Emile Durkheim ने पूरा किया।
इस अधूरे काम को Emile Durkheim ने पूरा किया, समाजशास्त्र की विषय वस्तु को स्पष्ट किया। Emile Durkheim ने स्पष्ट किया कि समाजशास्त्र मनोविज्ञान नहीं है, अर्थशास्त्र नहीं है, राजनीति विज्ञान नहीं है, इसकी विषय वस्तु इन सब के विषय वस्तु से अलग है। सोशियोलॉजी सोशियोलॉजी है। ये सभी विषय समाज के एक एक अंग का विशिष्ट अध्ययन करते हैं, फोकस्ड अध्ययन करते हैं। सोशियोलॉजी एक सामान्य विज्ञान है, समन्वयात्मक विज्ञान है, इसकी विषय वस्तु समग्र समाज है, इस समाज के मैकेनिज्म को समझने वाला विषय है। बाकी तो समाज के अंग को फोकस करके अध्ययन करते हैं। बाकी चाहे कितना भी प्रत्यक्षवादी पद्धति का प्रयोग करे, वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करे, अपने को सोशल साइंस कहें, बाकी विषयों के माध्यम से समाज के मैकेनिज्म को नहीं समझा जा सकता है। समाज का मैकेनिज्म समझने वाला एक ही विषय है, सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी। ये काम Durkheim ने पूरा किया। Durkheim ने समाजशास्त्र की प्रकृति को स्पष्ट किया, कैसे समाजशास्त्र प्राकृतिक विज्ञान के समकक्ष विज्ञान है। कुछ एक आलोचनाओं का भी उत्तर देकर के बैलेंस करने का प्रयास किया और Durkheim ने समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धति के रूप में प्रत्यक्षवाद को सोशियोलॉजी के अनुकूल बनाया। इसलिए Durkheim के प्रत्यक्षवाद को समाजशास्त्रीय प्रत्यक्षवाद कहा जाता है। Durkheim के प्रत्यक्षवाद को सोशियोलॉजिकल पॉजिटिविज्म की संज्ञा दी जाती है। It's called sociological positivism. ये था Durkheim का कंट्रीब्यूशन सोशियोलॉजी में, ये था Durkheim का कंट्रीब्यूशन सोशियोलॉजी में। बच्चा क्या किया हम एक एक करके पढ़ेंगे, अभी आउटलाइन बना रहे हैं। उधर तो ये एक बौद्धिक पृष्ठभूमि थी, आदर्शवाद विचारों को महत्व दे रहे थे। अगस्त कॉम्टे सोशियोलॉजी की स्थापना कर चुके थे, लेकिन सोशियोलॉजी एक स्वतंत्र विषय के रूप में रिकॉग्नाइज नहीं हो पाया था। अगस्त कॉम्टे के प्रत्यक्षवादी पद्धति को अन्य विज्ञानों में अपना लेने से सोशियोलॉजी को मनोविज्ञान से पृथक करना विशेष रूप से कठिन हो गया था। Durkheim ने सोशियोलॉजी अगस्त कॉम्टे की अधूरे काम को पूरा किया, मनोविज्ञान से पृथक सोशियोलॉजी को एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में, विषय के रूप में स्थापित करवाया, यूनिवर्सिटी लेवल पर इसको रिकॉग्नाइज करवाया। पहला हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बना Emile Durkheim.
बौद्धिक परिदृश्य में हम अगर कुछ और देखें तो दूसरा था बौद्धिक परिदृश्य मार्क्सवाद, समाजवाद या मार्क्सवाद। खास करके मार्क्सवाद की बात अगर हम करें, द्वंद्ववाद की अगर हम बात करें, तो मार्क्सवाद समाज का नकारात्मक विश्लेषण प्रस्तुत कर रहा था, क्रिटिकल एनालिसिस प्रस्तुत कर रहा था। Durkheim ने समाज के नकारात्मक विश्लेषण के जगह प्रकार्यात्मक विश्लेषण प्रस्तुत किया। प्रकार्यात्मक विश्लेषण क्या है आगे हम समझेंगे। समाज का निगेटिव के जगह पॉजिटिव विश्लेषण प्रस्तुत किया। Durkheim ने हर घटना के, मार्क्स ने हर घटना के निगेटिव चीजों को दर्शाया, Durkheim ने हर घटना के पॉजिटिव चीजों को दर्शाया। तो हम कह सकते हैं कि Durkheim का समाज को देखने का जो नजरिया था, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य तो Durkheim का भी था, मार्क्स का भी था, लेकिन मार्क्स का नजरिया द्वंद्ववादी नजरिया था, Durkheim का नजरिया प्रकार्यवादी नजरिया था। द्वंद्ववादी और प्रकार्यवादी को बाद में स्पष्ट धीरे धीरे होगा। अगर हम कहें तो मार्क्स का नजरिया नकारात्मक दृष्टिकोण था, नकारात्मक नजरिया था। वो हर घटना के हानियों की चर्चा करता था, ये हानि, ये निगेटिव, ये निगेटिव, ये निगेटिव। Durkheim ने हर घटना के सकारात्मक चीजों को अपने विश्लेषण में स्थान दिया, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव। किसी भी चीज पर लिखा, धर्म पर लिखा तो धर्म की ये लाभ, ये लाभ, ये लाभ, ये लाभ। मार्क्स ने भी धर्म पर लिखा, उसने धर्म के पूरे सौ पेज में धर्म पर लिखा तो मार्क्स ने सौ पेज में केवल धर्म की हानियों की चर्चा करी, और Durkheim ने सौ पेज धर्म पर लिखा तो धर्म के लाभों की चर्चा करी। अप्रोच। मार्क्स ने भी श्रम विभाजन पर लिखा, श्रम विभाजन को अलगाव का कारण माना, श्रम विभाजन के हानियों की चर्चा करी। Durkheim ने श्रम विभाजन पर लिखा तो Durkheim ने श्रम विभाजन के लाभों की चर्चा करी। समझ में आ रहा होगा। Durkheim ने तो आत्महत्या तक के लाभों की चर्चा करी, Durkheim ने तो अपराध जैसी घटनाओं के भी लाभों की चर्चा करी। Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था, Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था। अगर हम इस आधार पर अपने थिंकर को कैटेगराइज करते हैं तो ध्यान रखना, कार्ल मार्क्स एक द्वंद्ववादी विचारक था, Emile Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था, पार्सन्स एक प्रकार्यवादी विचारक था, मर्टन एक प्रकार्यवादी विचारक था, और मैक्स वेबर एक संकलनवादी विचारक था, बीच का था, पॉजिटिव भी और निगेटिव भी। हर्बर्ट मीड मनोवैज्ञानिक था, उसको छोड़ दो। तो हमें हर थिंकर के अप्रोच को समझना होगा, हर थिंकर को किस कैटेगरी में हम कैटेगराइज करते हैं, हर थिंकर के अप्रोच को समझना होगा, हर थिंकर को हम किस कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं। तो Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था।
प्रत्यक्षवादी विचारक था। प्रत्यक्षवादी, प्रकार्यवादी, ये दो चीज Durkheim के साथ जुड़ा हुआ है। अगर हम Durkheim के बारे में कहेंगे, हम कह सकते हैं प्रत्यक्षवादी और हम यहां कह सकते हैं प्रकार्यवादी। Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था, क्लियर है, हर चीज के पॉजिटिव पॉजिटिव। Durkheim एक प्रत्यक्षवादी विचारक था। समाजशास्त्र के बारे में Durkheim का विचार तो प्रत्यक्षवादी विचारक, और समाज के बारे में Durkheim का विचार तो प्रकार्यवादी विचारक। क्लियर है बच्चा? तो Durkheim के समय का बौद्धिक परिदृश्य आपके स्क्रीन पर है, एक नजर डालिए। बौद्धिक परिदृश्य आपकी स्क्रीन पर है, एक नजर डालिए। आदर्शवाद ध्यान में है। Durkheim आदर्शवादी नहीं था, Durkheim ने आदर्शवाद का विरोध किया। Durkheim क्या था? Durkheim विचारों को नहीं, Durkheim प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण पर बल दे रहा था, इसलिए Durkheim एक प्रत्यक्षवादी विचारक था। प्रत्यक्षवाद को Durkheim ने समर्थन दिया और इधर मार्क्सवाद को भी Durkheim ने खारिज किया और मार्क्सवाद की तरह जगह पर यह प्रकार्यवाद को समर्थन दिया। तो Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था, एक प्रत्यक्षवादी विचारक था, ध्यान रहेगा। तो Durkheim का परिप्रेक्ष्य क्या हुआ? समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य। और फिर इसी प्रत्यक्षवादी पद्धति से के बारे में Durkheim ने इसी का स्पष्ट करने के लिए समाजशास्त्र की प्रकृति, समाजशास्त्र की विषय वस्तु, अध्ययन पद्धति के संदर्भ में उन्होंने सामाजिक तथ्य की संकल्पना को रखा। पहला टॉपिक है आपका सिलेबस में। और समाज के बारे में उन्होंने प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य से विश्लेषण करके तीन घटनाओं पर अपनी किताबें लिखी जो सिलेबस में है। समाज में श्रम का विभाजन दूसरा टॉपिक है आपका, समाज में श्रम विभाजन। समाज में श्रम विभाजन पर उनके अध्ययन पद्धति कौन सी होगी? प्रत्यक्षवादी पद्धति से श्रम विभाजन की घटना का Durkheim ने अध्ययन किया।
श्रम विभाजन के अध्ययन में उसका परिप्रेक्ष्य क्या होगा? समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य होगा। मतलब श्रम विभाजन के सामाजिक आयामों का उसने विश्लेषण किया। विश्लेषण करते समय उसका दृष्टिकोण क्या होगा? तो प्रकार्यवादी दृष्टिकोण होगा, यानी श्रम विभाजन के सकारात्मक पक्षों पर उसने फोकस किया। क्लियर? तीसरा टॉपिक है धर्म और समाज। धर्म और समाज। धर्म का Durkheim ने अध्ययन किस पद्धति से किया होगा? प्रत्यक्षवादी पद्धति से, मतलब प्रत्यक्ष निरीक्षण परीक्षण की पद्धति से धर्म जैसी घटना का विश्लेषण किया। धर्म के अध्ययन में Durkheim का परिप्रेक्ष्य क्या होगा? समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य होगा। बहुत अंडरस्टूड है बच्चा, ऊपर में तुम अप्रोच जान चुके हो, तुम्हारे लिए बड़ा आसान है इस बात को बताना। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से धर्म का अध्ययन किया होगा, यानी धर्म के सामाजिक आयामों का विश्लेषण किया होगा। धर्म क्या है, धर्म का पूजा पाठ में कौन कौन कर्मकांड होता है, कौन मंत्र होता है, ये सब नहीं। समाज पर धर्म का क्या प्रभाव है या समाज का धर्म पर क्या प्रभाव है। धर्म के विश्लेषण का दृष्टिकोण Durkheim का क्या होगा? तो प्रकार्यवादी दृष्टिकोण होगा। मतलब Durkheim ने धर्म के लाभकारी पहलुओं की चर्चा की होगी, Durkheim ने धर्म के सकारात्मक पक्षों की चर्चा की होगी। आपका सिलेबस में चौथा टॉपिक है आत्महत्या। आत्महत्या जैसी घटना एक प्रमुख सामाजिक घटना है। Durkheim ने इसका अध्ययन किस पद्धति से किया होगा बच्चा? प्रत्यक्षवादी पद्धति से। पहला। दूसरा, Durkheim का परिप्रेक्ष्य क्या होगा? समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य होगा, यानी आत्महत्या के सामाजिक आयामों को Durkheim ने व्याख्यायित किया होगा होगा क्योंकि आप अप्रोच जानते हो इसलिए यही हुआ होगा। आत्महत्या के विश्लेषण का दृष्टिकोण Durkheim का क्या होगा? प्रकार्यवादी, प्रकार्यवादी, प्रकार्यवादी। डन। हम इसी को हम इस तरह से अगले स्लाइड में देखते हैं बच्चा, थोड़ा सा आप यहां Durkheim के विचारों को हमने दो भागों में बांट दिया। समाजशास्त्र के बारे में Durkheim का विचार, समाजशास्त्र के बारे में Durkheim का विचार, और दूसरा है समाज के बारे में Durkheim का विचार। ये हो गया और ये हो गया।
समाज के बारे में Durkheim का विचार। हम पीछे में फिर से आ जाते हैं बच्चा, थोड़ा सा ध्यान दो। सामाजिक परिदृश्य, विज्ञान का विकास, धर्म के प्रभाव का ह्रास, औद्योगिक क्रांति के दुष्परिणाम सामने आने लगे थे और कुल मिलाकर सामाजिक एकता की समस्या उत्पन्न हो गई थी। इधर दूसरी तरफ आदर्शवादी विचारों पर बल देकर हर चीज की व्याख्या कर रहे थे। उधर अगस्त कॉम्टे इन सामाजिक समस्याओं को दूर करने के लिए एक समाज के विज्ञान बनाने पर बल दे दिए थे, समाजशास्त्र को स्थापित कर चुके थे, समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धति के रूप में प्रत्यक्षवाद को स्थापित कर चुके थे, लेकिन इनकी अध्ययन पद्धति का प्रयोग अन्य सामाजिक विज्ञानों में किया जा रहा था और समाजशास्त्र का विकास अधूरा लटका हुआ था। उधर मार्क्सवाद सामाजिक घटनाओं का निगेटिव विश्लेषण कर रहे थे। Durkheim ने इन सभी के संदर्भ में आदर्शवाद का विरोध किया, प्रत्यक्षवाद का समर्थन किया और अगस्त कॉम्टे के अधूरे काम को पूरा करते हुए समाजशास्त्र की विषय वस्तु, प्रकृति और अध्ययन पद्धति को बिल्कुल स्पष्ट करके समाजशास्त्र को एक स्वतंत्र विषय के रूप में स्थापित किया। दूसरी तरफ Durkheim ने मार्क्सवाद के नकारात्मक विश्लेषण के जगह समाज का प्रकार्यवादी विश्लेषण प्रस्तुत किया। इस तरह से हम Durkheim के पूरे विचारों के पीछे का जो उद्देश्य है, अगर हम उस पर बात करें तो पहला उद्देश्य क्या है बच्चा, यहां ध्यान दो, समाजशास्त्र को एक स्वतंत्र विषय के रूप में स्थापित करना, समाजशास्त्र को एक स्वतंत्र विषय के रूप में स्थापित करना, ये उद्देश्य था और यही Durkheim ने किया, यही महत्व भी है बच्चा। दूसरा, विभेदीकृत समाज में, नीचे वाले पे आ जाओ, विभेदीकृत समाज में एकता की समस्या का समाधान रखना। उस समय समाज में कैसे समस्याओं का समाधान होगा, कैसे एकता की समस्या उत्पन्न होगी, Durkheim ने इस प्रश्न का भी उत्तर देने का प्रयास किया है। और एक और ज्वलंत प्रश्न, प्रारंभ से समाज में एक विवाद रहा है कि व्यक्ति बड़ा कि समाज बड़ा, व्यक्ति समाज को बनाता है कि समाज व्यक्ति को बनाता है। मतलब प्रारंभ से विद्वानों में प्लेटो अरस्तु के काल से व्यक्ति और समाज के मध्य संबंधों के बारे में एक डिबेट चलता रहा है। कुछ ने व्यक्ति को महत्व प्रदान किया तो कुछ ने समाज को महत्व प्रदान किया। जितने भी आदर्शवादी विचारक थे उन्होंने व्यक्ति को महत्व प्रदान किया, और जो प्रत्यक्षवादी विचारक थे, ध्यान देना, उन्होंने समाज को महत्व प्रदान किया। जनरल Durkheim ने भी व्यक्ति और समाज के मध्य संबंधों का निर्धारण किया अपने विश्लेषण में, ध्यान देना। और Durkheim ने समाज को महत्व प्रदान किया, समाज को महत्व प्रदान किया। तो ये भी बड़ा की पॉइंट है आपके जानने के लिए, जिसमें पता चलेगा कि हर जगह Durkheim ने समाज को महत्व दिया। श्रम विभाजन का कारण क्या? समाज। धर्म का कारण क्या? समाज। आत्महत्या का कारण क्या? समाज। पंखा क्यों बिगड़ गया? समाज। कंप्यूटर क्यों खराब हो गया? समाज। मोटा मोटी अगर आपको समझना है तो मैंने कंप्यूटर और पंखा का उदाहरण एक समझने के लिए दिया। ये कोई बहुत बड़ा Durkheim ने नहीं कहा कि पंखा क्यों बिगड़ गया, कंप्यूटर क्यों बिगड़ गया। कहने का मतलब है कि हर घटना के मूल में Durkheim समाज को कारण मानता है। जिस तरह से हर घटना के मूल में मार्क्स उत्पादन प्रणाली को कारण मानता है, पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली को कारण मानता है, इकोनॉमिक सिस्टम को कारण मानता है। जिस तरह से मार्क्स इकोनॉमिक सिस्टम को समाज के केंद्र में रखता है, मार्क्स की जगह पर Durkheim समाज को, व्यक्ति और समाज के संदर्भ में समाज को केंद्र में रखता है। वो कहता है समाज हर चीज को निर्धारित करता है, हर घटना के मूल में समाज है, व्यक्ति समाज का उत्पाद है। इसलिए मार्क्स की आलोचना में हम क्या कहते हैं? आर्थिक निर्धारणवादी। Durkheim की आलोचना में आलोचक कहते हैं सामाजिक निर्धारणवादी। Durkheim के अनुसार हर चीज का निर्धारण समाज करता है। तो हम देख सकते हैं कि Durkheim के अध्ययन का उद्देश्य समाज को एक स्वतंत्र विषय के रूप में स्थापित करना, व्यक्ति और समाज के मध्य संबंधों का निर्धारण करना और विभेदीकृत समाज में एकता की समस्या का समाधान प्रस्तुत करना, ये Durkheim के अध्ययन का उद्देश्य था। अब इसी परिप्रेक्ष्य में हम Durkheim के विचारों को दो भागों में बांट रहे हैं, समाजशास्त्र के बारे में Durkheim का विचार और समाज के बारे में Durkheim का विचार। वही चीजें हैं बच्चा। विषय वस्तु के बारे में Durkheim का विचार, प्रकृति के बारे में Durkheim का विचार, सोशियोलॉजी का नेचर क्या है, और अध्ययन पद्धति के बारे में Durkheim का विचार। बिल्कुल सटीक। Durkheim ने समाजशास्त्र को एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में स्थापित करने के लिए समाजशास्त्र की विषय वस्तु, प्रकृति और अध्ययन पद्धति के बारे में अपना विचार दिया, स्पष्ट किया। और इसी संदर्भ में Durkheim ने सामाजिक तथ्य की संकल्पना को रखा। ये आपके टॉपिक में है, सामाजिक तथ्य, याद रखना। Durkheim ने कहा कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु सामाजिक तथ्य है।
Durkheim ने कहा समाजशास्त्र की विषय वस्तु सामाजिक तथ्य है। अभी दिमाग मत लगाओ सामाजिक तथ्य है क्या। Durkheim ने कहा समाजशास्त्र सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। स्क्रीन पर देखो, समाजशास्त्र सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करने वाला एक विज्ञान है, एक विषय है। समाजशास्त्र सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करने वाला विषय, मनोवैज्ञानिक तथ्य नहीं, जैविकीय तथ्य नहीं, सामाजिक तथ्य। Durkheim ने यहीं पर समाजशास्त्र की विषय वस्तु को बिल्कुल क्लियर किया। Durkheim ने यहीं पर अन्य सामाजिक विज्ञानों की विषय वस्तु से समाजशास्त्र की विषय वस्तु को बिल्कुल क्लियर किया और समाजशास्त्र को एक स्वतंत्र विषय के रूप में स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। पहला। दूसरा प्रश्न था समाजशास्त्र की प्रकृति क्या है। Durkheim ने कहा अगस्त कॉम्टे के ही अधूरे काम को उन्होंने आगे बढ़ाया और कहा कि प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान, समाजशास्त्र नेचुरल साइंस की तरह साइंस है। ठीक है, थोड़ा बहुत अंतर सामाजिक घटनाओं के कारण है, बट नेचुरल साइंस की तरह साइंस। इसलिए Durkheim अपने पूरे विश्लेषण में सोशियोलॉजी को एक नेचुरल साइंस की तरह साइंस बनाना चाहा, प्राकृतिक विज्ञान की तरह विज्ञान। और अध्ययन पद्धति के संदर्भ में अगर हम देखें तो Durkheim ने अपने अध्ययन पद्धति में कौन सी पद्धति बताई? प्रत्यक्षवादी पद्धति। और इस प्रत्यक्षवादी पद्धति को बिल्कुल स्पष्ट किया। हम लोग देखेंगे क्या किया इसमें। बताया Durkheim ने कि एक समाजशास्त्री को सामाजिक घटनाओं का प्रत्यक्षवादी पद्धति से अध्ययन करना चाहिए। ये प्रत्यक्षवादी पद्धति क्या है भाई? इस पद्धति से कैसे, किस तरीके से सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करना चाहिए, सामाजिक तथ्यों का, अगेन सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करना चाहिए, कैसे, कौन सा तरीका? तो Durkheim ने उन प्रत्यक्षवादी पद्धति को क्लियर किया कि एक समाजशास्त्री को सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करते समय कैसे करना चाहिए, क्या तरीका होना चाहिए, ये सब हम लोग यहां पढ़ेंगे, ध्यान दो। इस तरह से ये समाजशास्त्र के बारे में Durkheim के विचार हैं। इसमें सिलेबस में आपका केवल सामाजिक तथ्य दिया हुआ है बच्चा, ध्यान दो, यही सामाजिक तथ्य आपका सिलेबस में दिया हुआ है, लेकिन हम तीनों के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि परोक्षता वो भी है उसमें, प्रश्न उस तरह से इंटीग्रेटेड पूछा जाएगा, सामाजिक तथ्य नहीं पूछा जाएगा, पूछा जाएगा कि समाजशास्त्र के को स्वतंत्र विषय के रूप में स्थापित करने में Durkheim के योगदानों की समीक्षा कीजिए। अब कहीं भी सामाजिक तथ्य नहीं है, आपको लिखना होगा। इसलिए हम लोग एक होलिस्टिक अप्रोच एक बार ले रहे हैं ताकि कहीं से भी प्रश्न पूछा जाए तो हमारी एक समझ बनी हो विषय वस्तु के बारे में।
समाज के बारे में Durkheim का विचार आ जाइए यहां पर, समाज के बारे में Durkheim का विचार। ओवरऑल समाज के बारे में यदि हम Durkheim के विचारों को देखते हैं, ये सिलेबस में नहीं है, सिलेबस में ये दो नंबर है, श्रम विभाजन, धर्म और समाज और आत्महत्या। बट ओवरऑल समाज के बारे में यदि हम Durkheim के विचारों को देखते हैं तो Durkheim ने समाज का प्रकार्यवादी व्याख्या प्रस्तुत किया है। सकारात्मक, सकारात्मक, सकारात्मक। ये प्रकार्यवादी क्या है मैं कल इसको समझाऊंगा अच्छा से आगे। Durkheim ने समाज का प्रकार्यवादी व्याख्या प्रस्तुत किया है, पॉजिटिव समाज को। समाज कई अंगों से मिलकर बना एक व्यवस्था है, व्यवस्था है जहां सारे अंग प्रॉपर जुड़े हैं, प्रॉपर जुड़े हैं, प्रॉपर जुड़े हैं, जहां सारे अंग प्रॉपर काम करते हैं, सब कुछ ठीक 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 ठीक, बढ़िया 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 बढ़िया। मार्क्स समाज के बारे में क्या कहता है? समाज कई अंगों से मिलकर बना है जिसमें इकोनॉमी प्रमुख है और हर इकोनॉमी में द्वंद्व होता है, उत्पादन की शक्तियों में द्वंद्व, उत्पादन के संबंधों में द्वंद्व, जहां विषमता होती है, स्वामी होता है, वंचित होता है, स्वामी वंचित का शोषण करता है, शोषण को लेकर संघर्ष होता है, डैश डैश डैश। स्वामी हर अंग को शोषण के लिए बनाता है, पूरा निगेटिव निगेटिव निगेटिव। Durkheim कहता है समाज कई अंगों से मिलकर बना एक व्यवस्था है, इन सभी अंगों का निर्माण स्वयं समाज ने किया है, इकोनॉमिक सिस्टम ने नहीं, कोई एक अंग ने नहीं, हम सबने मिलकर किया है, समाज ने किया है। और समाज मिलकर जब किसी अंग को बनाएगा तो वो अंग समाज के लिए लाभकारी ही होगा ना। इसलिए समाज का प्रत्येक अंग समाज के आवश्यकताओं को पूरा करता है और समाज के लिए लाभकारी होता है। समाज के सारे अंग प्रॉपरली जुड़े हैं, समाज के सारे अंग समाज की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं, समाज के सारे अंग समाज के लिए लाभकारी भूमिका निभाते हैं, प्रकार्यकारी भूमिका निभाते हैं। तो अगर हम समाज के बारे में Durkheim के विचारों को अगर हम होलिस्टिकली देखें तो अप्रोच हमेशा याद रखो प्रकार्यवादी। समाज के बारे में Durkheim का जो नजरिया है प्रकार्यवादी है। अब प्रकार्यवादी क्या है जान जाओगे तो क्या कहा होगा Durkheim ने समाज के बारे में आप समझ जाओगे। इसके बाद तो फिर केवल श्रम विभाजन, धर्म और आत्महत्या नहीं, बल्कि अगर हमें नौकरशाही के बारे में Durkheim के विचारों को पूछ दिया जाए, अगर हमें परिवार के बारे में Durkheim के विचारों को पूछ दिया जाए, विवाह के बारे में Durkheim के विचारों को पूछ दिया जाए, एजुकेशन सिस्टम के बारे में Durkheim के विचारों को पूछ दिया जाए, जो यहां कहीं भी आपके सिलेबस में दिखाई नहीं दे रहा, अप्रोच अगर आपका क्लियर है तो क्या होगा Durkheim का विचार बिल्कुल क्लियर होगा। तो समाज के बारे में Durkheim का जो विचार है वो प्रकार्यवादी रहा है।
जहां Durkheim समाज के को कई अंगों से मिलकर बना हुआ एक व्यवस्था टाइप, प्रॉपर टाइप मानता है, जहां सभी अंगों का निर्माण स्वयं समाज द्वारा अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जाता है, जहां सभी अंग समाज की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं और समाज के लिए लाभकारी भूमिका निभाते हैं। मोटा मोटी यही है समाज के बारे में Durkheim का विचार। और इस पूरे विश्लेषण में Durkheim ने समाज पर बल दिया। तो जब हम समाज के बारे में Durkheim का विचार पढ़ते हैं तो ये ध्यान रखा जाए कि हर जगह Durkheim समाज को महत्वपूर्ण मानता है, हर जगह Durkheim समाज पर बल देता है, जबकि आदर्शवादी हर जगह व्यक्ति और व्यक्ति के विचारों को केंद्र में रखते हैं। अगेन I repeat, आदर्शवादी व्यक्ति और व्यक्ति के विचारों को केंद्र में रखते हैं, Durkheim समाज को केंद्र में रखता है, समाज पर बल देता है, हर घटना का निर्धारक समाज को मानता है। आदर्शवादी हर घटना का निर्धारक व्यक्ति, व्यक्ति के चेतना, व्यक्ति के विचारों को मानते हैं। तो समाज के बारे में Durkheim का विचार, प्रकार्यवादी व्याख्या मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव और समाज पर बल, ये दो बातें केंद्र में रखनी चाहिए। फिर Durkheim ने समाज में श्रम विभाजन पर अपना विचार दिया, division of labour in society, ये टॉपिक है आपका। तो श्रम विभाजन का विश्लेषण में वो समाज पर बल दिया होगा, यानी श्रम विभाजन के उद्भव का कारण समाज, श्रम विभाजन का निर्धारक समाज, और श्रम विभाजन समाज के लिए हानिकारक या लाभकारी, श्रम विभाजन का समाज पर प्रभाव। श्रम विभाजन का समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से विश्लेषण मतलब क्या हुआ? श्रम विभाजन का कारण समाज में कहां है और श्रम विभाजन का समाज पर क्या प्रभाव है। तो श्रम विभाजन का बताओ कारण Durkheim के अनुसार समाज, श्रम विभाजन का समाज पर प्रभाव हानिकारक या लाभकारी, प्रकार्यकारी, प्रकार्यकारी, प्रकार्यवादी है। यही है इसका विचार। यही हो गया श्रम विभाजन का समाजशास्त्रीय विश्लेषण। धर्म का समाजशास्त्रीय विश्लेषण Durkheim का दूसरा टॉपिक, धर्म का समाजशास्त्रीय विश्लेषण। तो Durkheim के अनुसार धर्म के उद्भव का कारण समाज, मार्क्स कहेगा उत्पादन प्रणाली। Durkheim के अनुसार धर्म के उद्भव का कारण समाज, और Durkheim के अनुसार धर्म का समाज पर प्रभाव हानिकारक या लाभकारी, लाभकारी, प्रकार्यकारी, प्रकार्यकारी। हो गया धर्म का समाजशास्त्रीय व्याख्या, हो गया धर्म का सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से अध्ययन। यही है। Durkheim ने धर्म का कारण समाज को माना है और धर्म को समाज के लिए प्रकार्यकारी बताया है। कैसे समाज धर्म का कारण है और धर्म क्या समाज के लिए लाभ देता है, ये हम लोग आगे पढ़ेंगे, बट एक आउटलाइन मिल गया। तीसरा टॉपिक बच्चा, तीसरा टॉपिक, आत्महत्या का समाजशास्त्रीय विश्लेषण Durkheim ने किया। मानव समाज की एक प्रमुख घटना आत्महत्या। क्या किया होगा? आत्महत्या का कारण समाज, और आत्महत्या समाज के लिए प्रकार्यकारी बताया होगा कि नहीं बताया होगा? बताया होगा कार्यकारी। अब आप तनाव में हो गए कि आत्महत्या समाज के लिए कैसे प्रकार्यकारी है, तो हम लोग वहां आपका तनाव दूर करेंगे। इस तरीके से Durkheim ने उस समय के समाज के बारे में और उस समय के समाज में प्रचलित महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में अपना विश्लेषण प्रस्तुत किया। यही है Durkheim का समाजशास्त्र के बारे में विचार का एक आउटलाइन, और यही है Durkheim का समाज के बारे में विचार का आउटलाइन। इस तरह से Durkheim का अप्रोच हम लोग समझ चुके हैं। Durkheim एक प्रत्यक्षवादी विचारक था, Durkheim एक प्रकार्यवादी विचारक था। Durkheim ने व्यक्ति और समाज के विश्लेषण या संबंधों के संदर्भ में समाज पर बल दिया। Durkheim ने हर घटना का कारण निर्धारक समाज को माना। Durkheim ने व्यक्ति को समाज के उत्पाद के रूप में देखा और Durkheim के तमाम विश्लेषण में ये बातें दिखाई देती है। ये है आपका एक राउंड जो मैंने आपको Durkheim के बारे में बताया। उस समय की सामाजिक पृष्ठभूमि आपके दिमाग में बैठ चुकी होगी। अठारह सौ अंठावन, उन्नीस सौ सत्रह, अठारह सौ नब्बे के आसपास, अठारह सौ नब्बे में मार्क्स की विचारधारा प्रचलन में आ चुकी थी। कारखाना में दुष्परिणाम दिखाई दे रहे थे और समाजवादियों द्वारा दुष्परिणाम का विरोध भी शुरू हो गया था। पूंजीवाद की आलोचना भी उधर चल रही थी, जम के निगेटिव विश्लेषण चल रहा था। तो दूसरी तरफ हमारे अगस्त कॉम्टे साहब सोशियोलॉजी को एक साइंस बनाने में लगे हुए थे। समाजशास्त्र की स्थापना करके वो मर चुके थे और समाजशास्त्र को एक विषय के रूप में रिकॉग्निशन नहीं मिला था। Durkheim ने अगस्त कॉम्टे के इस अधूरे काम को पूरा किया, समाजशास्त्र की विषय वस्तु को स्पष्ट किया, प्रकृति को स्पष्ट किया, अध्ययन पद्धति को स्पष्ट किया और सोशियोलॉजी को एक नेचर स्वतंत्र विज्ञान के रूप में स्थापित किया। सोशियोलॉजी को मनोविज्ञान के चंगुल से बाहर निकालकर एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में स्थापित किया।
और दूसरी तरफ मानव समाज का मार्क्सवादी नजरिए से विपरीत, द्वंद्ववादी नजरिए से विपरीत, प्रकार्यवादी नजरिए से समाज और सामाजिक घटनाओं का विश्लेषण किया, जहां वो सदैव समाज पर बल दिया, सदैव समाज पर बल दिया। इसी नजरिए से, इसी दृष्टिकोण से उन्होंने समाज में श्रम विभाजन की घटना, जो उस समय औद्योगिक अर्थव्यवस्था की एक केंद्रीय घटना थी, सभी लोग श्रम विभाजन पर लिख रहे थे। जब कभी भी जब हम समाज की किसी घटना पर लिखते हैं तो वही घटना पर हम कलम चलाते हैं जो उस समय में पॉपुलर हो। आज अगर यूनिवर्सिटी का कोई प्रोफेसर लिखेगा तो निश्चित रूप से लव जिहाद पर लिख रहा है, सोशियोलॉजी वाला लिव इन रिलेशनशिप पे लिखेगा, समलैंगिकता पे लिखेगा, नक्सलवाद पे लिखेगा, आतंकवाद पे लिखेगा। उस समय थोड़ी कोई लिव इन रिलेशनशिप पे लिखेगा, नक्सलवाद पे लिखेगा। उस समय की पॉपुलर घटना क्या थी? धर्म। क्योंकि विज्ञान के विकास ने धर्म के प्रभाव को कमजोर कर दिया था, धर्म को हिला कर रख दिया था। उस समय के सभी समाज वैज्ञानिकों ने धर्म पर कलम चलाई। अगस्त कॉम्टे ने धर्म के बारे में लिखा, कार्ल मार्क्स ने धर्म पर कलम चलाई, Emile Durkheim ने धर्म के बारे में लिखा, मैक्स वेबर ने धर्म के बारे में लिखा। उस समय की एक ज्वलंत मुद्दा था ये। उसी तरह से औद्योगिक अर्थव्यवस्था के विकास के साथ डिवीजन ऑफ लेबर काम करने के एक नए तरीके के रूप में विकसित हुआ था। एडम स्मिथ ने डिवीजन ऑफ लेबर पर लिखा, मार्क्स ने डिवीजन ऑफ लेबर पर लिखा, Durkheim ने भी डिवीजन ऑफ लेबर पर कलम चलाई। ये दोनों टॉपिक Durkheim के विश्लेषण में रहे। और उस समय चूंकि औद्योगिक अर्थव्यवस्था का विकास हो चुका था, कंपटीशन बहुत तेजी से बढ़ रहा था, कई तरह की नगरीय समस्याओं का उभार हो गया था, नगरों में आत्महत्या की दर बहुत तेज हो गई थी, लोग बहुत ज्यादा प्रतिस्पर्धा में थे, कंपटीशन जैसे आजकल दिल्ली में या बड़े-बड़े मेट्रोज में चल रहा है। सुसाइड रेट बहुत ज्यादा बढ़ गया था। और आत्महत्या का अध्ययन कौन कर रहा था? मनोवैज्ञानिक कर रहे थे। आत्महत्या को एक विशेष प्रकार की मनोवैज्ञानिक दशाओं का परिणाम माना जा रहा था। आदमी जब एक विशेष प्रकार के मानसिक अवस्था में होता है, एक उद्वेग की अवस्था में होता है, एक आवेगात्मक कंडीशन उसको सुसाइड करवा देती है। आत्महत्या का कारण ये आवेग है, ये मनोविज्ञान है। Durkheim ने आत्महत्या को भी अपने अध्ययन के विषय वस्तु के रूप में चुना और कहा कि आत्महत्या का कारण मनोविज्ञान नहीं, आत्महत्या का कारण समाज है। ठीक है कि एक विशेष प्रकार की मनोवैज्ञानिक दशाओं में आकर हम सुसाइड करते हैं, बट उस विशेष प्रकार की मनोवैज्ञानिक दशाएं हम जन्म से लेकर नहीं आते। उस विशेष प्रकार की मनोवैज्ञानिक दशाओं का निर्धारण समाज से होता है। समाज की परिस्थितियां व्यक्ति को उद्वेलित करती है और व्यक्ति सुसाइड कर लेता है। इस तरह से मैंने एक उदाहरण आपको दिया किस तरह से Durkheim ने सुसाइड जैसी घटना का सोशियोलॉजिकल इंटरप्रिटेशन किया, उसके सोशल डायमेंशन को दिखाने का प्रयास किया। यह है समाज के बारे में Durkheim का विचार। तो आज का क्लास हम यहीं बंद करते हैं। Okay, so thank you very much.
Good evening everyone. आज मैं अभी सोशियो।